हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं सनिया शाह और आप इस वक्त areejshah के यूट्यूब चैनल areej shah novels पे। आज हम रीड करने जा रहे हैं Shiddat e Junoon की किस्त नंबर 121। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छा, स्टार्ट करने से पहले एक बात कि आपकी राइटर का एक घंटे की जो एपिसोड उसने रिकॉर्ड की थी वो पहले से डिलीट हो चुकी है। बेचारी का मुंह बना हुआ है छोटा सा, नहीं रोज़े रख रख के उसका मुंह इतना सा निकल आया है और जो रही सही कसर थी वो भी बुरी हो चुकी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, let's see कि आगे क्या होता है क्या नहीं। और एक चीज़ जो आप लोगों को बतानी है वो ये है कि ये लास्ट एपिसोड है, लास्ट एपिसोड का लास्ट पार्ट। लेकिन एक बात है कि हो सकता है कि कुछ दिनों में आपको कुछ सरप्राइजेज़ मिलें, मतलब आपकी फेवरेट कपल्स को लेके। तो ये तो सिर्फ मैं आपको बता रही हूँ, तो इसके बारे में आपको अपनी राइटर को बताने की ज़रूरत नहीं है। तो चलो स्टार्ट करते हैं last episode last part, let's start. Shiddat e Junoon किस्त नंबर 121, last part last episode, Areej Shah. वो बहुत खुश था, बेइंतहा खुश। वो बाप बनने वाला था। इस चीज़ ने जैसे सातों आसमान पर पहुंचा दिया था इसे। मैं बाप बनने वाला हूँ, मेरा बच्चा इस दुनिया में आएगा, मैं मैं एक अच्छा बाप बनूंगा, मैं इसे बहुत प्यार दूंगा, मैं इसे अपनी तरह गलत रास्ते पर नहीं चलने दूंगा। तुम इसकी परवरिश करना, तुम इसकी एक अच्छी माँ बनोगी, देखना हमारा बच्चा एक अच्छा इंसान बनेगा, वो अपने बाप की तरह नहीं होगा। वो खुशी से इसे अपने सीने से लगाते हुए बोल रहा था, जबकि इसके अल्फाज सुनते हुए ईज़ा को हैरत हुई थी। वो अपने बच्चे को अपनी तरह नहीं बनने देना चाहता था, वो इसे एक अच्छा इंसान बनाना चाहता था। और अच्छे इंसान से मुराद वो समझ चुकी थी। यकीनन वो चाहता था कि इसका बच्चा इसकी तरह किसी गलत रास्ते पर ना चले, बल्कि वो एक अच्छा इंसान बने। और इसने एक अच्छा इंसान बनना था, क्योंकि वो एक ऐसे इंसान का होने वाला बच्चा था जो गुमराही से वापस से ही रास्ते की तरफ आया था। हाँ दामियार, हमारा बच्चा एक बहुत अच्छा इंसान बनेगा, हम मिलकर इसकी परवरिश करेंगे। हाँ हम मिलकर इसकी परवरिश करेंगे, लेकिन इसे तरबियत तुम देना, क्योंकि मेरी तरबियत इस काबिल नहीं है कि मैं अपने बच्चे को दे सकूं। वो बोला तो ईज़ा को इसकी बातों पर दुख हुआ था। ऐसा नहीं कहते दामियार, आप एक बहुत अच्छे इंसान हैं और आप एक बहुत अच्छे बाप बनेंगे। हम मिलकर इसकी तरबियत करेंगे, इसकी परवरिश करेंगे, इसे एक अच्छा इंसान बनाएंगे। लेकिन वो तो तब होगा ना जब आपकी नाराज़गी ख़त्म होगी। आप मुझसे इतने ज़्यादा खफा हैं। वो सर झुकाई किसी मुजरिम की तरह बोल रही थी, जबकि दामियार इसके चेहरे पर देखता अचानक इसके लबों पर झुक गया था। अंदाज में बेकरारी थी, बेचैनी थी, चाहत थी, मोहब्बत थी, वलवलापन था। वो जैसे इसकी सांसों तक चुरा लेना चाहता था। तुम्हें मनाना ही नहीं आता बीवी, वरना अब तक मैं मान चुका होता। वो इसके चेहरे के एक एक नक्श पर अपने लब रखता मोहब्बत भरे अंदाज में बोल रहा था।
जबकि इसकी पेश कदमी पर बौखलाकर इसकी बाहों की गिरफ्त से निकलने के लिए मचलने लगी थी। लेकिन ये बात भी नज़रअंदाज कर देने वाली ना थी कि वह दामियार शाह की गिरफ्त थी, जिसमें से निकलना मुमकिन ही नहीं था, बल्कि नामुमकिन था। हाँ, लेकिन इसकी गिरफ्त सख्त से सख्त तक सख्त से सख्त तर ज़रूर होती जा रही थी। जब इस पर तरस खाते हुए वो इसके लबों को बख्शता इसकी गर्दन पर झुका था। अच्छा ना, आप छोड़ दें, सीख लूँगी मैं मनाना। इसकी गर्दन में अपनी बाहों का नाजुक सा हिसार बनाती वो मासूमियत से बोली तो दामियार शाह का कहका कमरे में बुलंद हुआ था। सीखना तो तुम्हें पड़ेगा और मेरे अंदाज में सीखना पड़ेगा ताकि मेरे पास मज़ीद रूठे रहने की कोई वजह ना रहे। वो इसके भीगे लबों को अपने अंगूठे से छूते हुए दोबारा से इसके लबों को कैद करने लगा तो ईज़ा तो ईज़ा ने ज़रा सा पीछे हटकर इसकी आंखों में झांका था, जबकि वो शरारत से मुस्कुराता हुआ इसके लबों पर झुका हल्की सी जसारत करते हुए अब केक की तरफ मुतवज्जो हुआ था। ये इतना सारा इंतज़ाम किया मुझे मनाने के लिए किया गया है। इसने अब की दफ़ा कमरे पर भरपूर निगाह डाली थी जब ईज़ा ने ज़ोरों शोर से हाँ में सर हिलाया था। हाँ, इसने इतनी सारी मेहनत इसके लिए ही तो की थी। मैंने ना यूट्यूब से हस्बैंड को मनाने के हज़ार तरह के तरीके सीखे। वहाँ लिखा हुआ था कि इस तरह से बेडरूम को डेकोर कर किया जाए और फिर केक बनाया जाए और कैंडल लाइट डिनर। वो एक एक चीज़ गिनाते हुए इसे डिनर वाले टेबल की तरफ मुतवज्जो कर रही थी। क्या बात है, तुमने तो यूट्यूब से बहुत कुछ सीख लिया, लेकिन मेरे मनाने की वजह तो कुछ और है। वो अपना हाथ पर आहिस्तगी से इसके वो अपना हाथ आहिस्तगी से इसके पेट पर रखते हुए बोला तो वो शर्मा कर इसके सीने में चेहरा छुपा गई थी। ये तो सबसे मेन पॉइंट था मेरे पास, वो खिलखिलाते हुए सरगोशी नुमा आवाज़ में बोली। हाँ, मनाना पड़ेगा, बड़े ही वक्त पर तुमने ये खुशखबरी सुनाई है, वरना मैं इतना सख्त नाराज़ था कि आसानी से मानने वाला नहीं था। वो इसके कान में सरगोशी नुमा आवाज़ में कह रहा था। हाँ, यह सच था, वो इससे इतना ज़्यादा खफा था कि आसानी से इससे राज़ी नहीं होने वाला था, लेकिन इतनी बड़ी खुशखबरी के बाद वो मज़ीद एक सेकंड भी रूठा ना रह सका, जिस पर ईज़ा बहुत खुश थी। वैसे आगे फ्यूचर में मैं जब जब नाराज़ हुआ करूँगा, इस तरह की किसी खुशखबरी के चांसेस हैं क्या? इसकी सुनख अनारी गालों पर अपने लब रखते हुए वो इसके लिए कुर्सी खींचकर बिठाने लगा था। जी नहीं, रोज़ रोज़ ऐसी खुशखबरियाँ नहीं मिलती, आप बातें मत बनाएं, खाना खाएं। इसकी शरारती निगाहें बातें इसे बुरी तरह से तंग कर रही थी, इसीलिए ज़रा सख्ती दिखाते हुए बोली थी। जब दमियार शाह ने मुस्कुरा के इसके लिए खाना डाला था, इस तरह का रोब दामियार शाह पर सिर्फ और सिर्फ ईज़ा ही तो झाड़ सकती थी। वो बेहद मोहब्बत से इसे अपने हाथों से खाना खिलाने लगा तो ईज़ा भी बिना किसी तरह के एतराज़ किए इसके हाथ से खाना खाती इसे छोटी छोटी बातें करने लगी थी। जबकि वो छोटे छोटे नवाले बनाकर इसके मुंह में डालता, खाना ख़त्म होने के बाद पानी का गिलास इसके लबों से लगाते हुए इसका बचा हुआ जूठा पानी पीने लगा। ईज़ा ने एक नज़र से देखा तो शर्मा सी गई थी, लेकिन ये शर्माने का वक्त नहीं था, क्योंकि शर्माने वाला काम तो वो अब इसके साथ करने वाला था। पानी का गिलास एक तरफ रखते ही वो इसके नाजुक से वजूद को अपनी बाहों में उठाना बेड की तरफ कदम बढ़ा चुका था। अब अब मनाओ मुझे ठीक से, मैं पूरी तरह से मान जाना चाहता हूँ। इसे बेड पर लटाते हुए वो इस पर साया फगन हुआ था।
मैं मान मैं मना चुकी हूँ। वो शर्माते हुए इसके सीने में मुँह छुपा गई थी, जबकि दामियार जानता था कि इससे ज़्यादा वो इसे मनाने के लिए और कुछ नहीं कर सकती। बाकी के मराहिल इसे खुद ही तय करने थे। अगर मुझे मनाना चाहती हो तो वो थ्री मैजिकल वर्ड्स जो तुमने इस दिन कहे थे, कहकर मेरी रूह को सरशार कर दो। मुझे एक दफ़ा इन लफ्ज़ों को तुम्हारे लबों से सुनना है, ताकि मैं यकीन कर सकूँ कि मेरी मोहब्बत मेरी मोहब्बत कामयाब ठहरी है। वो इसकी रुई से गालों पर अपने लब मस करते हुए आहिस्ता आहिस्ता इसकी आहिस्ता आहिस्ता इसकी गर्दन पर झुका अपने लबों की मोहर लगाने लगा था। I love you दामियार। वो सरगोशी नुमा आवाज़ में बोली तो इसकी गर्दन से मुँह निकालते हुए वो बेयकीनी से इसे देखने लगा था। ये कहना है वो लब दबाई शरारत से बोली तो दामियार ने इसे घूरा था। शरारत इतनी ही करो जितनी बर्दाश्त कर सको। इसके लबों पर मीठी सी जसारत करते हुए वो इसे वार्न कर, कर रहा था। अरे बताएं तो सही क्या कहना चाह कहना है, खुद ब खुद थोड़ी ना पता चल जाएगा। वो अब भी शरारत के मूड में थी। तुम्हें कुछ नहीं करना, अब जो करूँगा मैं करूँगा और ऐसे करूँगा कि खुद ब खुद तुम्हारे मुंह से वो तीन अल्फाज निकलेंगे जो मैं सुनना चाहता हूँ। आप डरा रहे हैं मुझे। वो इसके सीने में सर छुपाते हुए बोली थी। तुम मजबूर कर रही हो डराने पर। वह एक दफ़ा फिर से इसकी गर्दन पर झुका अपने लबों का लम्स बिखरने लगा था, जबकि इसकी बढ़ती हुई जुनूनियत और दीवानगी से डरा रही थी। वह सचमुच में इसकी शिद्दतों के सामने घबरा सी गई थी। मुझे मोहब्बत है दामियार। अपने कंधे पर इसके बेबाक लबों का लम्स इसके लबों पर खुद ही इकरार दे आया था। किससे? वह इसके बालों पर हाथ फंसाता दीवानगी के आलम में पूछने लगा था। किससे होनी चाहिए? वो उल्टा सवाल करने लगी। दामियार की मुस्कुराहट गहरी हुई थी। मुझसे और किससे? तुम्हारी मोहब्बत पर सिर्फ और सिर्फ मेरा हक है। तुम्हें सिर्फ मुझसे मोहब्बत होनी चाहिए ईज़ा दामियार शाह, सिर्फ और सिर्फ मुझसे। वो इसके नाजुक से चेहरे को नरमी से अपने हाथों में दबोचते हुए इसके लबों पर बड़ी बेबाकी से अपना अंगूठा फेर रहा था। तो फिर हो गई आपसे, अब खुश? वो एहसान करने वाले अंदाज में बोली। तो दामियार का ज़िंदगी से भरपूर कहकहा कमरे में गूंजा था। खुश खुश बहुत खुश, शुक्रिया मेरी जान मुझे ज़िंदगी देने के लिए। वो बे
वो बेबाकी से इसके चेहरे को जा बजा चूमता अपनी दीवानगी इस पर निछावर करने लगा था। I love you, I love you so much. वो दिमा वो दीवाना वार इसे चूमते हुए इसके पोर पोर पर अपने मोहब्बत की छाप छोड़ने लगा, जबकि इसकी बाहों में वो अपना घर बसाते हुए वो इसके सीने में कहीं दब सी गई थी। सबके बेबी हो रहे हैं, हमारा बेबी नहीं है। वो कमरे में तेज़ तेज़ घूमती बनी रेड को हाथ में उठाई यही सब कुछ सोच रही थी जब ज़बर कमरे में दाखिल हुआ। मिस्टर जे ज़बर पेश शाह, हमारा बेबी कब होगा? सबके बेबी हो रहे हैं, इवन ईज़ा का भी बेबी हो रहा है। वो मुंह फैला फैलाए इसे पूछ रही थी, जबकि इसके इस सवाल पर वो आह भरकर इसे देखकर रह गया था। मेरा प्यारा सा काका, पहले खुद बड़ा हो जाए ना, फिर हम अपने काके के लेकर आएंगे। फ़िलहाल तुम अपने खरगोश को पालो, मज़ीद दो साल मैं तुम पर कोई बोझ नहीं बनाना चाहता। शनाया, हमारे बच्चे होंगे बस थोड़े से लेट होंगे, बाकी सबसे, और वैसे भी हमारा बच्चा सबसे स्पेशल होगा ना, वो थोड़ा सा लेट आएगा दो साल के बाद, जब तुम थोड़ी सी बड़ी हो जाओगी। फ़िलहाल मैं तुम्हें पालूंगा। वो इसे अपने सीने से लगाते हुए इसके नाजुक से चेहरे को अपने हाथों में थामता इसके माथे पर अपने लबों की मोहर सब्त कर गया था। पक्का वादा?
वो हाथ आगे बढ़ाते हुए बोली तो ज़बर ने इसके हाथ को अपने लबों से चूमते हुए इसके लबों को अपनी गिरफ्त में लिया था। सांस रुक रही है। वो इसकी गिरफ्त से आज़ाद होती हुई इसकी गर्दन में मुँह छुपा गई थी। एक तो तुम्हारी ये नाजुक सी साँसें, कहीं मेरे हाथों ज़ाया ना हो जाओ। बनी रेड को ज़मीन पर उतार कर वो इसे अपनी बाहों में उठाते उठाते हुए बेड पर लेकर आते हुए आहिस्ता से इसके नाजुक सिरापे को खुद में कैद करने लगा था। अंदाज में बेतहाशा चाहत थी, मोहब्बत थी, और वो इससे सिवाय इसकी मोहब्बत मांगती ही क्या थी। खुद को इसके हवाले करते हुए वो पोर पर इसकी बिखरती सांसों पर बेहाल होती किसी टूटी हुई डाली की तरह इसकी बाहों में गिरी थी। वो कमरे में आई तो बारक सो चुका था। बेड पर इसके पास लेटते हुए वो सोच रही थी कि वो बारक से पूछेगी कि कल सुबह इबादत को लेने का अस्पताल जाना है, लेकिन वो सो गया था। हालांकि इसने जल्दी कमरे में आने की पूरी कोशिश की थी। वो सोचों में ही गुम थी जब अचानक ही इसकी कमर में हाथ डालते हुए बारक ने इसे खींचकर अपने करीब किया था। आप जाग रहे हैं? वो खुशी से चहकी तो बारक के लबों पर मुस्कुराहट फैल गई। मेरे जागने की इतनी खुशी लगता है मुझे कुछ ज़्यादा ही मिस कर रही थी। इसकी गर्दन से इसकी खुशबू को महसूस करते हुए मज़ीद इसके करीब होने लगा था। हाँ ना, मुझे आपसे बात करनी थी ना, वो बोली तो बारक सरदार भर कर रह गया। तुम कहाँ बातें करती हो मुझसे, बिज़ी इंसान हो, तुम्हारे पास टाइम कहाँ होता है मासूम शोहर के लिए। इसकी गर्दन पर अपने बेबाक लबों का लम्स छोड़ते हुए वो मीठा सा शिकवा कर गया था। ऐसा नहीं है बारक, आप तो जानते हैं ना कि आजकल मसरूफियत ही, तुम्हारी मसरूफियत का क्या मैं अचार डालूंगा। जब शोहर को ज़रूरत होती है तब बीवी मिलती नहीं। वो इसकी बात काट कर काट गया तो ज़हरीश इसके सीने पर सर रखते हुए ज़रा दिलरुबाई से इसके करीब हुई थी। ज़्यादा करीब आने की ज़रूरत नहीं है, बताओ कौन सी ज़रूरी बात करनी थी तुमने मुझसे। वह ज़रा नखरे दिखाते हुए पीछे हटा तो वह मज़ीद इसके बाहों में गले में इसकी बाहों में गले इस तो वह मज़ीद बाहें इसके गले में डालती इसे अपने करीब खींच गई थी। मैं मिस कर रही थी आपको, वो इसकी दाढ़ी पर हाथ फेरते हुए इसे खुश करने वाले अंदाज में बोली। तो बारक इसे देखकर हल्का सा मुस्कुराया था। बड़ी ही कोई झूठी हो कसम से, लेकिन फिर भी बहुत प्यारी लगती हो। कहाँ जाऊँ मैं, क्या करूँ खुदाया, बीवी तुम बीवी नहीं जालिम चुड़ैल दी है आपने मुझे, सीधे दिल पर वार करती है। इसके तो झूठों पर भी यकीन करने का दिल करता है। इसके लबों को चूमते हुए बोला तो ज़हरिश खिलखिलाकर हंसी थी, जब इसकी खिलखिलाहट को अपने लबों में कैद करते हुए इसके होश ठिकाने लगा चुका था। और इस वक्त ज़हरिश ने इसे कुछ भी नहीं पूछा था, क्योंकि इस वक्त बारक कोई आलतू फालतू की बात सुनने के मूड में ही नहीं था। वो तो बस इसके प्यार करने के मूड में था। कामयार, वो सब लोग चाहते हैं कि हम वहाँ इनके साथ इनके घर में रहें। मेरा मतलब है दादी चाहती हैं कि वो आपके साथ। वो सुबह सुबह उठकर इसे अपने हाथ से नाश्ता करवा रहा था। वो अभी वो इसे अपने साथ अस्पताल लेकर जाना चाहता था ताकि इसका प्रॉपर प्रॉपर चेकअप करवा सके। जब ईसा ने बात शुरू की थी, लेकिन वो इसकी बात ही काट गया। दादी भी तो हमारे पास आ सकती हैं ना रहने के लिए, तुम इनसे कहो वो हमारे पास आ जाएं, मैं भी तो इनका पोता हूँ, इनका ख्याल रख सकता हूँ, मेरे पास वो आकर रहेंगी, मेरे लिए इससे ज़्यादा खुशी की और भला कौन सी बात होगी। लेकिन दामियार, बाकी सब लोगों को भी तो दादी की ज़रूरत है ना, वो मासूमियत से कहने लगी। हाँ बिल्कुल, सबको दादी की ज़रूरत है और मुझे भी है। वो इतने सालों से अपने बेटों के घर थी, ये भी तो इनके बेटे का घर है, इनके पोते का घर है, इन्हें यहाँ भी आकर रहना चाहिए। अगर वो इन सब अगर वो सब इनकी फैमिली है तो मैं भी तो इनकी फैमिली हूँ ना, और वैसे भी मेरा तो दादी पर ज़्यादा हक है क्योंकि इनके सबसे बड़े बेटे की औलाद हूँ, तो इन्हें मेरे पास आना चाहिए। वो इसे देखते हुए खाने की तरफ मुतवज्जो कर चुका था, जबकि दादी का पैगाम इसे दे चुकी थी। सब घर वालों का यही कहना था कि दामियार को इन लोगों के साथ इनके घर पर रहना चाहिए और वो भी इनकी फैमिली का हिस्सा था। और इसने मौका पाते हुए दामियार से बात भी कर ली थी, लेकिन लेकिन दामियार भी अपनी जगह गलत नहीं था। दादी इसकी भी दादी थी और वो अपना घर नहीं छोड़ सकता था, ये इसके लिए मुश्किल था। ठीक है, मैं कह दूंगी कि वो इसे नाराज़ किए बगैर बोली, तो वह हल्का सा मुस्कुरा कर इसे अपने हाथों से खाना खिलाने लगा था। इधर देख, देख इस घड़ी, इसको घड़ी बोलते हैं और इसके ऊपर टाइम चलता है। देख टाइम, रात के ढाई बज रहे हैं, ये कौन सा टाइम है रोने का? वो अपने मासूम से बच्चे को उठाई से ज़बरदस्ती घड़ी दिखाने देखने पर मजबूर कर रहा था। वो रात के ढाई बजे रो रहा था और ज़ारान को यह चीज़ कबूल नहीं थी। मुंह बंद, एकदम बंद, खबरदार जो तेरी टें टें की आवाज़ मेरे कान में पड़ी। इधर देख टाइम, रात के ढाई बज रहे हैं। सोने का, उठने का, रोने का, धोने का, खाने का, पीने का, हर चीज़ का टाइम होता है और मैं बंदा ज़रा टाइम पर चलने वाला हूँ, तो तुझे मेरे हिसाब से चलना होगा। वो काफ़ी रौबदार लहजे में बोल रहा था, जबकि वो ढाई दिन का बच्चा कभी गौर से इसकी बातें सुनता तो कभी होंठ बांध को लटका कर रोना स्टार्ट कर देता। जब इबादत की आंख खुल गई। इसने गौर से ज़रान की बातें सुनने की कोशिश की थी। वो क्या कह रहा था? इतने छोटे से मासूम बच्चे को डांट रहा था। ज़रान आप क्या कर रहे हैं, क्या कह रहे हैं? इससे वो परेशानी से पूछने लगी थी। अभी तो इनके बच्चे का नाम तक डिसाइड नहीं हुआ था, क्योंकि ईज़ा मैडम को कोई अच्छा सा नाम रखना था जिसके लिए इसे टाइम चाहिए था और इसी वजह से फ़िलहाल वो इसे किसी भी नाम से पुकार नहीं पा रही थे। समझा रहा हूँ इसे कि मेरे साथ किस तरह रहना है, कोई तमीज़ नहीं है इसे इबादत, इसे बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत है। बाप की गोद में आते ही इसे चुप होना चाहिए और ये तो तुम्हें इसे सिखाना होगा, और ये ज़रूरत से ज़्यादा छोटा है, इसे थोड़ा बड़ा करके दो, दो यार, मुझे डर लगता है कहीं मेरे हाथ से फिसल ना जाए। वो फरमाइशी अंदाज में बोला था, जैसे इबादत अभी छड़ी घुमाकर इसे बड़ा कर देगी। मैं कैसे बड़ा कर दूं इसे? ये वक्त के साथ साथ बड़ा होगा ज़रान, और आप इसे अब इसे कौन सी तमीज़ सिखा रहे हैं? फ़िलहाल वो कुछ भी समझ नहीं सकता। अभी तो ये वो ये भी नहीं जानता कि इसका बाप है कौन। सारा सारा दिन एक ही गोद में रहता है, सारा दिन हर एक ही गोद में रहता है, कभी एक ही कभी दूसरे की गोद में रहता है। इस तरह थोड़ी ना वो समझ पाएगा कुछ भी। वो परेशानी से इसे कहने लगी थी और दोनों हाथ भी ऊपर को उठाए हुए थे कि इसका मासूम सा बच्चा इसके हवाले ही कर दे, क्योंकि ज़रान को अभी तक बच्चा ठीक से थामना तक नहीं आता था। तो तुम इसे पहचान दोगी? ये कुछ पहचान पाएगा ना? इसे बताया करो कि मैं इसका बाप हूँ और ये रात के दो बजे इस तरह गला फाड़ फाड़ कर रो नहीं सकता। अब अगर ये रोया ना तो मैं इसके मुंह पर टिश्यू पेपर डाल देना है। वो इसे घूरते हुए इसे इबादत के हवाले कर गया था, जबकि इसकी ख़तरनाक धमकी और इबादत तो अपने मासूम से बच्चे को सीने में छुपा गई थी। अल्लाह अल्लाह ज़रान, छोटे से बच्चे के लिए ऐसे अल्फाज बोल रहे हैं आप। अभी तक इसे दुनिया जहाँ की किसी चीज़ की समझ नहीं, इस तरह से तो ना करें, आहिस्ता आहिस्ता इसे सब कुछ समझ में आ जाएगा।
और आपको कोई ज़रूरत नहीं है ज़ालिम टाइप बाप बनने की। अच्छे से प्यारे से स्वीट नेचर बाबा बने इसके, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो गुस्सा दिखाते हुए बोली थी। ओहो, तो चूंटियों का भी पर लग तो चूंटियों को भी पर लग गए हैं। ये धमकियाँ किसे दे रही हो तुम? तुम्हारी औलाद खुद बदतमीज़ है और तुम मुझे अच्छा बाप बनने के मशवरे दे रही हो। पहले से अच्छी औलाद बनना सिखाओ। ज़रा ना भी वो बच्चा है, फ़िलहाल कुछ भी सीखने के काबिल नहीं है। पहली दर्सगाह माँ की गोद होती है। वह सख्ती से आंखें दिखाते हुए बोला। तो इबादत मुंह खोल कर रह गई। अब वो ढाई दिन के बच्चे को माँ की गोद में क्या सिखाती? हाँ बिल्कुल, आप तो नौ महीने पेट के अंदर से सीख के आए थे ना, जो मेरे बच्चे को ढाई दिनों में तमीज़ सिखा देंगे। आप भी ऐसे ही रोते थे बचपन में। आपने कोई रोने में पीएचडी नहीं कर रखी थी दुनिया में आने से पहले। वो इसे हकीकत का आईना दिखाते हुए बोल, बिल्कुल लड़ाका मूड में आ चुकी थी। वो इसकी औलाद के खिलाफ ऐसे ऐसे अल्फाज कह रहा था और वो इसे ज़ालिम बाप के अहदे पर फाइज करके खुद मजलूम माँ बन जाए, ऐसा तो हो ही नहीं सकता था। वो अपने बेटे के हक में लड़ेगी। यहाँ मेरी नहीं तुम्हारी गंदी औलाद की बात हो रही है। वो सख्ती से इसे घूरते हुए बोला। जब नज़र इसकी गोद में की तरफ उठी थी, वो दोनों आंखें खोले निगाहें इस पर जमाए हुए थी, इसे घूर रहा कर देख रहा था। इसके मासूम चेहरे पर मासूम आंखें, उफ, ज़रान का दिल लम्हे में पिघला था। वो अगले ही लम्हे इस पर झुकते हुए इसके मासूम से चेहरे को चूमने लगा, लेकिन इसके प्यार के साथ ही इसका बाजा बजना शुरू हो गया था। वो ज़रान शाह की औलाद था। इतना अच्छा तो वो था नहीं कि इतनी डांट खाने के बाद इसके प्यार पर ऐसे ही मान जाए। बस खुश हो गए ना, अच्छा भला चुप हो गया था, फिर से रुला दिया मेरे मासूम बच्चे को। इसने जैसे ही रोना शुरू किया, इबादत ने नाराज़गी से इसे देखा था, जबकि वो तो अपनी गंदी औलाद को देखकर रह गया था, जो इसके डांटने पर खुश हो रहा था और अब इसके प्यार करने पर मुंह बनाकर रोने लगा। इसके गंदे अंडे को तो मैं घर जाकर ठीक करूंगा। वो एक नज़र से देखता ही इबादत के पास आकर बैठ गया था। कमरे में दूसरा बेड भी मौजूद है था जहां वो आराम कर सकता था, लेकिन दो दिन से वह ना तो ठीक से सो रहा था और ना ही इबादत के करीब से उठ रहा था। थोड़ी देर पहले यूं ही इसके पास बैठे बैठे इसकी आंख लग गई थी, तो इबादत ने खुद ही इसके पीछे तकिया ठीक करके इसे डिस्टर्ब न करने के लिए सोने को छोड़ दिया था। लेकिन जब इसकी आंख दोबारा खुली तो अपने बच्चे के रोने का टाइम टेबल सिखा रहा था और यकीनन अब इसने यूं ही सारी रात जागना था। हालांकि सरनीश ने कहा था कि वह अस्पताल में इसके साथ रुक जाएगी, लेकिन ज़रान नहीं माना। वो अपनी जिम्मेदारियां खुद निभाना चाहता था। आपने नींद पूरी नहीं की इसलिए चिड़चिड़े हो रहे हैं, यहाँ आए और सो जाए। वो दूसरे बेड की तरफ इशारा करते हुए बोली, नहीं मैं यहीं ठीक हूँ, अब मैं घर जाकर एक ही दफ़ा आराम करूँगा। और वैसे भी डॉक्टर कह रहा था कि अब तुम्हारी कंडीशन पहले से बहुत बेहतर है, तो हो सकता है कल तुम्हें डिस्चार्ज कर दिया जाए, फिर घर जाकर एक दफ़ा आराम कर लूँगा। वो उसकी पीठ अपने सीने से लगाते हुए जान कर अपने बेटे को देख रहा था। इसका मासूम सा चेहरा बार बार इसे अपनी तरफ मुतवज्जो कर रहा था। ये पूरा का पूरा मुझ पर है ना, वो इसके वो इसके कान के करीब सरगोशी करते हुए बोला। तो इबादत ने मुस्कुराकर हाँ में सर हिलाया। इसके चेहरे के सारे नुकुश कहीं ना कहीं ज़रान से मिलते थे। ऐसा सब घर वाले कहने वालों का कहना था। कोई नाक मिला रहा था, कोई होंठ मिला रहा था, कोई आंखें मिला रहा था। यह अलग बात थी कि ज़रान को इसकी हरकतें बिल्कुल इबादत जैसी लग रही थी, हर वक्त रोने धोने वाली। हाँ, लेकिन वो इबादत को ये बात नहीं कह सकता था, वरना इसे नाराज़ हो जाना था। और इतने खूबसूरत तोहफे के बाद वो इसे ना तो नाराज़ करना चाहता था और ना ही इसे नाराज़ रहना चाहता था। यह अलग बात थी कि इसकी गंदी औलाद दो तीन दफ़ा इनकी लड़ाइयाँ करवा चुकी थी।
और एहतियात क्या क्या करनी है ये भी बता दीजिए। चेकअप करवाने इसे अस्पताल लेकर आया था। इसे तो इसे घूर घूर कर मना कर रही थी, लेकिन वो तो इस पर पाबंदियाँ लगाकर ही सुकून से बैठने वाला था। पहले ही वो दादी की तरफ से काफ़ी डरी हुई थी, जिस तरह इन्होंने अपनी दो तीन बहुओं को हर चीज़ करने से मना कर रखा था, जिस तरह से उन्होंने अपनी तीनों बहुओं को हर चीज़ करने से मना कर रखा था, इसी तरह की पाबंदी वो खुद पर नहीं चाहती थी। हाँ, इसे बच्चे चाहिए थे और इसे बच, अपना बच्चा हर कीमत पर अजीज़ था, लेकिन वो खुद पर पाबंदियाँ लगा कर नहीं, वो खुद पर किसी तरह की पाबंदी नहीं लगने देने वाली थी। यही बात तो इसे बता रही थी। कल जब केक पर वो कुछ लिखने लगी तो हसीना बीबी ने पास खड़े रहकर एक एक चीज़ का मतलब पूछा था और फिर जानकर कितने ही देर इसे अपने सीने से लगाई दुआएं देती रही और न जाने क्या क्या एहतियातें भी बताती रही। वो इनकी बातें सुनकर ही अच्छा खासा घबरा गई थी, जबकि दामियार का तो कल से ही रिएक्शन ही अलग था। वो तो जैसे इसे फूलों की सेज पर बिठा देना चाहता था, जहाँ से ना तो वो हिले और ना ही कोई काम करे, और वो रात से ही परेशान हो गई थी। अब पता नहीं इसके साथ क्या क्या होने वाला था। एक चीज़ इसे समझ आ गई थी कि दामियार आसानी से इसकी आज़ादाना ज़िंदगी नहीं जीने देने वाला। हर चीज़ की तरह सुबह सुबह इसे डॉक्टर के पास लेकर आया था और एहतियात पूछ रहा था। वो बहुत अच्छे से समझ रही थी कि इसके आने वाली ज़िंदगी इसके हस्बैंड कम सास की वजह से काफ़ी मुश्किल होने वाली है। इसे गलतफहमी हुई थी कि इसकी सास नहीं है, क्योंकि दामियार के रूप में इसकी सास मिल चुकी थी। फ़िलहाल ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी आप टाइम टू टाइम इन्हें मेडिसिन देते रहें और इनके खुराक का ख़ास ख्याल रखें। अर्ली प्रेगनेंसी है तो ख्याल रखना पड़ेगा, डॉक्टर ने इसे परेशान देकर कहा था। अच्छा डॉक्टर, इससे मेरी बीवी का कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी ना? मेरा मतलब आने वाले टाइम में किसी तरह की कोई तकलीफ़ ना हो या ऐसा कुछ, मतलब दर्द हम पहले ही ख़त्म कर लेंगे तो आ, हम पहले ही ख़त्म कर लें तो मतलब मैं चाहता हूँ कि मेरी बीवी को बाद में किसी तरह की तकलीफ़ से ना गुजरना पड़े। वो परेशान परेशान सा बोल रहा था, जबकि ईसा ने अपनी शर्मिंदगी छुपाते हुए ज़रा सा मुस्कुरा कर दामियार का घूरा था, जबकि डॉक्टर खुद हैरत से इसे देख रही थी। अब बच्चे को दुनिया में लाते हुए औरत को जो तकलीफ़ होती है वो तो उठानी ही पड़ेगी, ये तो कुदरती अमल है, इस पर मैं क्या कह सकती हूँ, और इसकी कोई मेडिसिन नहीं होती। डॉक्टर ने गोल मोल सा जवाब दिया था। क्या मतलब कोई मेडिसिन नहीं होती? आप लोग डॉक्टर हैं, हर दर्द की दवा तो इस दर्द की भी आपके पास दवा होगी ना। हम डॉक्टर्स हैं लेकिन हर चीज़ का इलाज नहीं होता हमारे पास, और ये दर्द सहने की ताकत अल्लाह ने हर औरत को दी हुई है, तो आप इतना परेशान मत हों, इतना मसला नहीं होगा। आप बस इनकी हेल्थ का ख्याल रखें, अगर बेबी की हेल्थ अच्छी होगी तो डिलीवरी में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। वो इसे देखते हुए तफसील से बता रही थी, जबकि इसकी बातें सुनते ही इसे परेशानी हो रही थी। नहीं, आप कोशिश करें ना कि अभी तो टाइम है, पहला महीना चल रहा है, आपके पास नौ महीने का वक्त है, आप लोग अच्छे डॉक्टर्स को बुलाएं। मैं अपनी बेबी बीवी के लिए अच्छे से अच्छे डॉक्टर को अपॉइंट करना चाहता हूँ, मेरी बीवी को किसी तरह की कोई तकलीफ़ ना हो। जन्नत से होने भी आकर ऑपरेशन करें ना, तब भी इतनी ही तकलीफ़ होगी ना यार। वो गुस्से से लफ्ज़ों को दबा दबा कर बोली तो इसने ईज़ा को आंखें दिखाई थी। वो डॉक्टर से इतने अहम मौजू पर बात कर रहा था और वो उल्टी सीधी बकवास कर रही थी। तब यार हर चीज़ का एक राइट टाइम होता है, तो इन सब चीज़ों के बारे में हम राइट टाइम पर बात करेंगे। Thank you doctor, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया, हम इनके इनके कीमती वक्त की पूरी पेमेंट करेंगे। वो अभी बोल ही रही थी जब दामियार ने फ़ौरन कहा। इसने घूर कर दामियार को देखा, लेकिन इसकी घूरी की परवाह किए बगैर वो उठकर खड़ा हो गया था। अब अच्छे डॉक्टर से बात करें, मैं अपनी बीवी को किसी तरह की तकलीफ से गुजरने नहीं देना चाहता। वो डॉक्टर से बोलते हुए उठ उठा था, जबकि डॉक्टर ने सिर्फ हाँ में सर हिलाया था। अब इसके अलावा वो और कर ही क्या सकती थी, लेकिन इज़ा कर सकती थी। दामियार को घूरते हुए इसका हाथ पकड़ इसे घसीटते हुए बाल की तरफ ले जा सकती थी और इसने ऐसा ही किया था, वरना वो पता नहीं डॉक्टर को और क्या क्या कहता इसे तकलीफ से बचाने के लिए। आपका दिमाग काम करता है? डॉक्टर से कैसी बातें कर रहे थे आप? वो डॉक्टर है, कोई अंतर्यामी थोड़ी है जो पहले ही बता देगी कि दर्द होगा या नहीं। और डिलीवरी के टाइम हर औरत को दर्द होता है, इसमें अनोखी मैं कोई अनोखी औरत नहीं होंगी। और पहले महीने में आप इस तरह के फजूल सवालात पूछ रहे हैं। पहले महीने में कौन सी एहतियात की जाती है, पहले तो मुझे ये बताइए। अच्छे से समझ रही हूँ, मुझ पर पाबंदियाँ लगवाने के लिए डॉक्टर से ये सारी बातें कर रहे थे ना। कान खोल कर सुन लीजिए, ना मैं अपनी मर्ज़ी का खाना छोड़ूंगी, ना ही चलना फिरना छोड़ूंगी, ना मस्ती करना छोड़ूंगी और ना ही आपके कहने पर सोया करूँगी। सब कुछ अपनी मर्ज़ी से अपने से अपने मुताबिक किया करूँगी। खबरदार जब मुझ पर किसी तरह की पाबंदियाँ लगाई। और हाँ, आप मेरी सारी बातें मानेंगे। ये नौ महीने में जो जो कहूँगी आपको मेरी एक एक बात सुननी होगी, क्योंकि वैसे भी नौ महीनों के बाद बेबी आ जाएगा तो आप पर दो लोगों का हक होगा। तो पिछले पहले पिछले ये वाले नौ महीने आपका आपको अपनी लाइफ मेरी मर्ज़ी से जीनी होगी। मैं वैसे भी कौन सा अपनी मर्ज़ी से कुछ कर पाता हूँ, इस तरह तुम्हारी मर्ज़ी से ही तो चलता हूँ। वो बोल ही रही थी जबकि वो इसकी बात काटते हुए बोला था, ओह तो आप मुझे ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आप मेरी वजह से अपना पसंद का कुछ नहीं कर पाते? वो सीने पे हाथ बांधे लड़ाका अंदाज में बोलती। इसा डॉक्टर कह रही थी कि जो मूड बदलते हैं ये पाँचवें छठे महीने के बाद बदलते हैं, तुम्हारे पहले महीने में क्यों बदलने लगे हैं? वो इसके बदले बदले अंदाज पर परेशान होते हुए पूछने लगा था, क्योंकि ये मेरा मूड है और ये मेरी मर्ज़ी के मुताबिक चलता है। जब मैं चाहूँगी तब बदलेगा, जब मैं नहीं चाहूँगी तब नहीं बदलेगा। और आपको मेरे मूड हर कीमत पर बर्दाश्त करना होगा। पाँचवें छठे छः महीने का इंतज़ार मत कीजिए, मैं प्रेगनेंट हो चुकी हूँ और अब आप मेरी हर बात माननी होगी। आप बस सिर्फ मेरी चलेगी। वो हुक्म देने वाले अंदाज में बोली तो दमियार ने कंधे उचकाए थे। वैसे कौन सा मुझे मैं अपनी ज़िंदगी अपने मुताबिक जी रहा हूँ। इसकी आवाज़ सरगोशी नुमा थी जो इज़ा सुन नहीं पाई थी, जबकि अब इसका मूड घर जाने का बन रहा था ताकि वहाँ जाकर सबको अपनी प्रेगनेंसी रिपोर्ट दिखाए, जबकि दामियार खामोशी से इसके साथ साथ ही था। इस पर पहले कौन सा इसकी चलती थी जो आगे चलने वाली थी, इसीलिए कहना तो इसने वही था जो वो चाहती थी। हाँ, लेकिन ये सच था कि वो अपनी ईज़ा को कोई तकलीफ़ नहीं देना चाहता था। वो चाहता था कि इस प्रेगनेंसी के टाइम पर इसकी तरह की कोई तकलीफ़ ना उठानी पड़े। बस वो अपनी ईज़ा को हाथ दर्द हर तकलीफ़ से बचा लेना चाहता था और इसके लिए वो अच्छे से अच्छा डॉक्टर से राब्ता भी कर रहा था। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, मेरी बच्ची कितनी बड़ी खुशखबरी लेकर आई है। दादी बहुत खुशी से इससे मिल रही थी, जबकि मामा और चाची तो इसकी रिपोर्ट देखता देख देख कर खुश हो रही थी। इसे जरनीश अरे जर, अरे जहरिश मिठाई लाओ, इतनी बड़ी खुशखबरी है, कोई सूखे मुंह थोड़ी ना लेंगे। दादी ने फिर से खुशी से बुलंद आवाज़ में कहा। तो जहरिश फ़ौरन से मिठाई लेकर आ गई थी। वैसे भी आजकल तो इनके घर में मिठाई का दौर ही चल रहा था। वो इनके ख़ानदान का पहला पोता जो इनके ख़ानदान का पहला पोता जो आ गया था, तो इसकी खुशी भी बहुत धूमधाम से मनाई जा रही थी। और ऐसे में एक और खुशी ने जैसे इन्हें पुरसुकून कर दिया था।
देख तू बहुत शरारती है, तू अपना तू ना अब अपना ख्याल रखना, इतनी सी तो है तू, और फिर बच्चे कैसे संभालेगी, ये तो सब कुछ वो परेशानी से कह रही थी। जबकि वो तो दमियार को देख रही थी जो सर झुकाए मुस्कुरा रहा था। अगर वो कुछ कहता तो वो नाराज़ हो जाती, गुस्सा करती, लेकिन दादी की बात तो इसे माननी पड़ेगी, इसलिए इसे सुकून ही सुकून था। और हाँ, खामोशी से बैठी वो खामोशी से बैठी दादी की सारी बातें सुन रही थी। दमियार तुम और ईज़ा यहाँ आ जाओ बेटा, वहाँ तुम अकेले कैसे ईज़ा का ख्याल रखोगे, अब तो माशाल्लाह से माँ बनने वाली है, अब तो इसे ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। दादी ने वही बातें दोहराना शुरू कर दी जो हमेशा से इसके आने पर दोहराती थी। वो चाहती थी कि दामियान के साथ इनके घर पर रहे, जबकि दामियार का कहना था कि वो भी तो इनके पास रहने आ सकती थी, इसलिए रात को ईज़ा को भी साफ जवाब दे दिया था और ईज़ा ने इनको बता भी दिया था कि दामियार क्या चाहता है। तो दादी आप हमारे साथ चले ना, ईज़ा का ख्याल रखें, शायद मैं अकेला इसका ख्याल नहीं रख पाऊँगा। आप ऐसा क्यों नहीं करते कि ज़्यादा ना सही हफ्ते में दो दिन मेरे पास रह लेंगी, बाकी बाकी के दिन बाकी के दिन आप सबके पास आती रहेंगी। वो जैसे मसले का हल पेश कर रहा था। वो ठंडी आह भर कर रह गई। पहले ना सही, लेकिन अब शायद ईज़ा के लिए इन्हें इस तरह का कोई फैसला करना पड़ सकता था, क्योंकि ईज़ा की तबीयत बहुत चंचल थी और वो अपनी नादानियों और वो अपनी नादानियों में बहुत उल्टी सीधी हरकतें करती रहती थी। तुम सही कहते हो दामियार, तुम ज़िद के पक्के हो और मैं इसकी और मैं इसके भरोसे अपनी नस्ल को नहीं रख सकती। वो सोचते हुए बोली तो ईज़ा का मुँह खुल गया था, जबकि दामियार मुस्कुरा दिया था। आखिर वो अपनी बात मनवा मनवाने में कामयाब जो हो हो चुका था। ईज़ू जानू, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ, देखो कितना प्यारा टेडी बेयर है। वो शाम में अपने घर आई तो बारक भी अचानक आ गया था। दामियार इसे देखकर हैरान रह गया। फिर इसे ईज़ा की तरफ मुतवज्जो पाकर वो अपने काम में मसरूफ़ हो गया था, लेकिन इसका सारा ध्यान इन लोगों की तरफ ही था। ईज़ा इसे खूब नखरे दिखा रही थी, जबकि वो इसे बहुत लाड से मना रहा था। मैं नहीं, मुझे नहीं चाहिए ऐसे टेडी बेयर्स, अब मुझे भी वैसे भी अपना टेडी बेयर मिलने वाला है। वो खुशी से होते वो खुश होते हुए बोली तो तामियार हल्का सा मुस्कुरा कर फिर से अपने काम में मसरूफ़ हो गया था। हाँ तो तुम अपने टेडी बेयर को ये गिफ्ट कर देना बड़े मामू की तरफ से, वो बड़े इल्तिजाई अंदाज में बोला, जबकि ईज़ा की तो नाक ज़रूरत से ज़्यादा ऊंची थी। इसके मामू ज़रान और शहीद इसके लिए बहुत कुछ लेकर आए हैं, आपके और ज़बर मामू के टेडी बेयर्स की ज़रूरत नहीं है मेरे टेडी को। वो इसका खूबसूरत सा पिंक कलर का टेडी की तरफ रखते हुए बोली। तो एक लम्हे के लिए इसका दिल ललचाया था, लेकिन नहीं, फ़िलहाल वो इसे नखरे दिखाने थे। जब थोड़ी देर के बाद ज़बर भी वहाँ पहुँचा। मेरा इज़ू मेरा इज़ू जानो, मेरा प्यारा बच्चा अभी तक नहीं माना, मेरा बेबी मानने के लिए क्या लेगा। वैसे प्यार से बचकारते हुए इसके साथ आकर बैठा था। तो दामियार की तो दामियार की मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हो गई। ज़बर और बारह के सामने ऐसे नखरे सिर्फ ईज़ा ही दिखा सकती थी। अभी वो कुछ कुछ मान भी रही थी, लेकिन ज़रान और शहीर के होते हुए वो मान जाए ऐसा तो हो ही नहीं सकता था। वो दोनों एक साथ घर के अंदर एंट्री कर चुके थे। वो अभी तब जब इन्हें पता चला कि बारह को ज़बर इन दोनों की गैर मौजूदगी में ईज़ा को मनाने जा चुके हैं। आ गए दोनों आग लगाने के लिए। वो एकदम वो एकदम एक ज़ुबान में बोले। तो दामियार भी दरवाजे की तरफ तो दामियार ने दरवाजे की तरफ देखा था। ईज़ू भूलना मत, ये बहन से ज़्यादा किसी और को अहमियत दे रहे थे। उन्होंने जानबूझकर किसी और लफ्ज़ को इस्तेमाल किया था, क्योंकि हमारा का लफ्ज़ इस्तेमाल करने पर दामियार का भी पता चल जाता कि आखिर मसला क्या है। Don't worry, मैं नहीं मानने वाली, वो नाक चढ़ा कर बोली। ईज़ू यार गलती हो गई, आइंदा नहीं होगा यार, तुमसे ज़्यादा कोई अहम नहीं है हमारे लिए, बस गलती हो गई यार, माफ़ कर दो। एक तरफ बारक ने इसका हाथ थामा तो दूसरी तरफ से ज़बर ने थाम लिया था, जबकि ज़रान और शहीर ने इन दोनों की शक्लें देखते हुए इसे माफ़ी नामा जारी करने का इशारा किया। माफ़ कर दो यार बेचारे।
बेचारों से गलती हो गई, कर दो माफ़। ज़रा ने इसके कंधे पर हाथ रखकर कहा तो शहीर भी सामने टेबल पर इसके सामने बैठ गया था। कर रही हूँ माफ़, लेकिन ये आप लोगों की पहली और आखिरी गलती है। अगर इसके बाद ऐसी गलती हुई तो कभी ज़िंदगी में माफ़ नहीं करूँगी। वो एहसान करने वाले अंदाज में बोली तो इन चारों ने एकदम याहू का नारा लगाया था, जबकि इनकी नारेबाजी पर दरमियान लोगों को घूर कर रह गया। लेकिन इन्हें परवाह ही कहाँ थी कि यहाँ पर कोई और भी है, इंसान भी मौजूद है। वो तो अपनी ही मनमस्तियों में लगे हुए थे। अरूश आईने के सामने खड़ी हर तरह तरफ से अपना अपना आप जांच रही थी। वो कहाँ कहाँ से मोटी हो रही है। इसका पाँचवां महीना शुरू हो चुका था तो आहिस्ता आहिस्ता इसके मूड में भी तब्दीली आ रही थी। क्या बात है, मेरा गोलगप्पा तो मज़ीद गोलगप्पू होता जा रहा है। वो कमरे में दाखिल होते हुए इसे आईने के सामने खड़े देखकर बोला तो इसके मुँह तो इसने मुँह फैलाया था। मैं और मोटी हो जाऊँगी, वो परेशानी से बोली थी। जब वो जब से मोटी हो रही थी शहीर ने इसका नाम ही बदल दिया था। अरे मेरी जान, मैं तो चाहता हूँ कि मेरे गोलगप्पे से सी बेबी गोलगप्पे सी बीवी टेडी बेयर बन जाए और मैं इसे बहुत सारा प्यार करूँ। वो इसके पास आता इसकी गाल खींचते हुए दोनों गालों पर बारी बारी लब रखता मोहब्बत से बोला था। मुझे परेशानी हो रही है। इसके गिर्द अपनी बाहों का हिसार बनाते हुए वो इसके सीने पर सर रख चुकी थी। क्यों परेशानी क्यों हो रही है? वो इसका चेहरा ऊपर को उठाता इसके चेहरे के एक एक नक्श को अपने निगाहों में बसा रहा था। मैं मोटी हो जाऊँगी तो आप मुझे मोटी मोटी बोलेंगे, वो उदासी से बोली तो शहीर कहका लगा हंसा। किस उल्ले किस उल्लू के पट्टे ने तुमसे कहा कि तुम्हारे मोटे होने पर मैं तुम्हें मोटी मोटी कहकर पुकारूंगा? मैं तो तुम्हें कहूँगा हाय रे मेरी मोटो, हाय रे मेरी मोटो। वह शरारत से गुनगुनाते हुए बोला तो अरुष को हंसी आ गई थी। वैसे तुम ऐसी गोल मटोल होकर और प्यारी होती जा रही हो, बहुत प्यार प्यार होता जा रहा है तुमसे, कैसे संभालूंगा इतना सारा प्यार। वो इसे अपने करीब करता इसके चेहरे के एक नक्श को नरमी से चूमते हुए बोला, संभाल कर रखे, हमारे बच्चों के काम आएगा। वो शरारत से कहती इससे दूर होने लगी थी कि वह आहिस्ता से इसका हाथ पकड़ता इसके गिर्द अपना हसार बना गया। नहीं, ये सारा प्यार तुम्हारे लिए है, फिक्र मत करो, अपने बच्चों के लिए मैं भी मेरे पास बहुत प्यार है, लेकिन फ़िलहाल ये सारा प्यार तुम्हारे लिए है और इस पर सिर्फ तुम्हारा हक है। वो इसके चेहरे पर झुकता अकीदत से इसका माथा चूमते हुए बोला, जबकि वह आहिस्ता से निगाहें उठाकर इसका चेहरा देखती अचानक ही इसकी गाल पर अपने लब रखती कमरे से बाहर भाग गई थी। पीछे से वो आवाज़ें देता रह गया, लेकिन वो इसकी एक भी सुने बगैर नीचे सबके पास चली गई थी। वो ऊपर से इसे देखता इसे इशारों में धमकियाँ दे रहा था, जिसे वो नज़रअंदाज करती सबके साथ बातों में मसरूफ़ हो गई। दादी ने बहुत मुश्किल से सबको इस चीज़ के लिए राज़ी किया था। इस बात के लिए कोई राज़ी नहीं था कि दादी जाकर दामियार के घर रहें। सब चाहते थे कि दामियार और ईज़ा भी इनके साथ आ जाएं, लेकिन दामियार इन मामलों में इसकी बात मानने के लिए तैयार ना था। फिर दादी को मजबूर होकर इसकी बात माननी पड़ी थी और अगले ही दिन दामियार इन्हें लेकर भी गया था। अब अब से हफ्ते में दो तीन दिन तक वो दामियार के घर रहने वाली थी और ये सिलसिला अब हमेशा ही चलने वाला था, जिस पर कोई भी एतराज़ करने का हक नहीं रखता था। लेकिन फिर भी एतराज़ काफ़ी उठे थे, लेकिन जीत दादी की ही हुई थी। दादी ये वाली ड्रेस देखें कितनी खूबसूरत है, ये पहन कर चलूँगी मैं आपके साथ। वो ड्रेस नीचे लाते हुए इन्हें दिखा रही थी। जब इबादत आज अबदान का अकीका था, जहाँ पर वो जाने की तैयारी कर रहे थे।
ड्रेस तो तुम्हारी बाद में देखूंगी, पहले तुम ये सीढ़ियाँ उतरना चढ़ना बंद करो, ये अच्छा नहीं होता ऐसा बच्चे के लिए, तुम्हें बहुत एहतियात की ज़रूरत है। वो मुस्कुराते हुए फ़िलहाल इसे नरमी से टोक रही थी। दादी यार हर बात में ऐसा थोड़ी ना करते हैं, आप ये कपड़े देखें मेरे। वो नाराज़गी से कहती अपने कपड़े दिखाने लगी। अरे मैं कहाँ टोक रही हूँ तुम्हें, मैं तो बस ये कह रही हूँ कि एहतियात करो बेटा, और ये कपड़े बहुत खूबसूरत है, तुम आज यही कपड़े पहनकर शाम को मेरे साथ चलना। वो मुस्कुराते हुए इसे प्यार से बिचकारते हुए बोली थी। जब थोड़ी देर में दरवाजे से अंदर होते दाखिल होते लोगों को देखकर हैरान हुई थी। वो कोई औरत थी और इनके साथ एक लड़का था। मुबशर इन्हें लेकर आया रहा था। बीबी जी, ये लोग आपसे मिलने के लिए आए हैं, कोई ज़रूरी काम है। मुबशर इन्हें बैठने के लिए कहता खुद बाहर निकल गया था, जबकि ज़ीनत बीबी मेहमानों की खिदमत करने लग गई थी। माफ़ कीजिएगा, हमें इस तरह बिन बताए आना पड़ा। दरअसल मेरा बेटा मुझे बहुत दिनों से कह रहा था, लेकिन मुझे खुद ही समझ नहीं आ रही थी कि मैं इस तरह आकर अचानक से रिश्ते की बात कैसे करूँ। वो सोबर से खातून इन्हें देखते हुए कहने लगी, जबकि वो खुद हैरानगी से इन्हें देख रही थी। रिश्ते की बात? किसके रिश्ते की बात? वो परेशानी से पूछने लगी थी। दादी को तो सच में कुछ समझ नहीं आ रहा था, आखिर वो किस सिलसिले में बात कर रहे हैं। जी ये मेरा बेटा है तलहा, ये आपकी पोती को बहुत पसंद करता है और इससे शादी करना चाहता है, इसी सिलसिले में हम यहाँ आए थे। वो औरत बोली तो अब की दफ़ा दादी की हैरत की कोई इंतहा न रही थी। वो लड़का जो देखने में इक्कीस से बाईस साल का नौजवान था और इनकी इज़्ज़ा के लिए रिश्ता लेकर आया था, जो ना जो ना सिर्फ शादीशुदा थी बल्कि अब तो माशाल्लाह से खुशखबरी भी सुना चुकी थी। माफ़ कीजिएगा बहन जी, हमारी पोती माशाल्लाह से शादीशुदा है। उन्होंने इसकी तरफ देखते हुए कहा, जो किचन से ज़ीनत बीबी को मेहमानों के लिए हिदायत देती बाहर आई थी। अरे इनकी बात नहीं कर रहे हम। इससे पहले कि तलहा की माँ हैरानगी से कुछ कहती, वो खुद ही ईसा की जन्म देखते हुए बोला था। दादी का इशारा वो बहुत अच्छे से समझ गया था। आपने कहा मेरी पोती की बात कर रहे हैं आप, तो मेरी पोती तो यही है, माशाल्लाह मेरे अपने ही पोते दामियार की बीवी है। दादी ने इन दोनों को देखते हुए कहा था। शायद वो गलत जगह आ गए थे। नहीं, हम तो अमारा की बात कर रहे हैं, अमारा भी तो आपकी ही पोती है, दामियार की बहन है, अस्पताल में इसका इलाज चल रहा है। मेरा बेटा तलहा इसका डॉक्टर है, वो इसे पसंद करता है, इसे शादी करना चाहता है। ये तो कितने दिनों से मुझे कह रहा था कि रिश्ता लेकर चलना है, मैं तो इसके बारे में मैं तो इसके बार बार कहने पर यहाँ आई हूँ। वो फिर से बोली तो दादी को पूरी बात अब समझ में आई थी। वो अच्छा अच्छा, अब हमारा का रिश्ता लेकर आई हैं, लेकिन मेरी बहन वो तो हम बीमार बच्ची है, आपने शायद इसे देखा नहीं। वो परेशानी से कहने लगी। मेरे तलहा ने देख लिया, इसे पसंद है तो बस मेरी भी पसंद है। मैं जानती हूँ वो बीमार है, मेरे बेटे को भी यही बीमारी थी और माशाल्लाह से मेरा बेटा सेहतयाब हो गया है, आपकी पोती भी सेहतयाब हो जाएगी, बस अब आप देर ना करें। उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा तो दादाजी तो दादी भी मुस्कुराई थी, लेकिन इतना जल्दी वो कोई फ़ैसला नहीं कर सकती थी। दामियार से बात करनी थी, इस बारे में इसे इस बारे में बताना था। ये कोई छोटी सी बात नहीं थोड़ी थी कि अमारा के लिए इसकी प, अमारा के लिए इसके अपने डॉक्टर के रिश्ता, अपने ही डॉक्टर का रिश्ता आया था, जो इसकी बीमारी को समझता था, जो इसके बारे में सब कुछ जानता था। हाँ, फ़िलहाल अमारा इसके मुताबिक अभी शादी के लायक नहीं थी। अभी इसको बहुत कुछ सीखना था, समझना था, जानना था। अभी तो वो अपने रिश्ते को ठीक से समझ नहीं पाई थी, तो इतनी जल्दी वो इसकी शादी के हक़ में नहीं थी। हाँ, लेकिन वो इस रिश्ते पर बहुत खुश थी और वो दामियार को इसके लिए मनाना भी चाहती थी। अभी वो बैठी बातें ही कर रही थी जब दामियार की गाड़ी बाहर आकर रुकी थी। इसने अनजान गाड़ी को देखा तो अंदर आ गया। अरे डॉक्टर तलहा, आप यहाँ पर? वो डॉक्टर तलहा को काफ़ी पसंद कर रहा था। इतने वक्त में वो बहुत अच्छे से अमारा का इलाज कर रहा था और इसे ये डॉक्टर पसंद भी था। इससे बगलगीर होते हुए वो इसे बैठने का इशारा करता इसके साथ ही बैठ गया था। इसकी वजह से इसकी बहन का इलाज बहुत अच्छे से हो रहा था। बेटा, ये लोग हमारी अमारा का रिश्ता लेकर आए हैं, दादी ने बताया तो इसने बेयकीनी से सामने बैठे तलहा को देखा था। दामियार भाई, डॉक्टर याकूब आपको इसके बारे में कुछ ना कुछ बता ही चुके होंगे। मैंने इनसे इस सिलसिले में बात की थी और उन्होंने कहा था कि वो आपसे कुछ ना कुछ आपको कुछ ना कुछ बता देंगे। वो नज़रें झुकाते हुए बोला तो दामियार की पर्सनैलिटी के सामने वो थोड़ा सा दब जाता था। जी डॉक्टर तलहा ने मुझसे जी डॉक्टर तलहा उन्होंने मुझसे इस बारे में बात की थी कि आप रिश्ता आप रिश्ता लेकर आना चाहते हैं, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि आप इस तरह से अचानक आ जाएंगे। खैर, हम सोचेंगे इस बारे में, इंशाल्लाह मैं अमारा से पूछ कर आपको जवाब दूंगा। इसने मुनासिब जवाब दिया था, जबकि इसके जवाब तलहा की अम्मी को कुछ सुकून हुआ था। मज़ीद थोड़ी देर बैठकर वो लोग जा चुके थे, जबकि दादी दामियार को देख रही थी जिसके चेहरे पर काफ़ी सुकून था। यकीन से ये रिश्ता बहुत पसंद था। दामियार, तुम इस बारे में अमारा से बात करो, दादी ने कहा तो वो हल्का सा मुस्कुराया था। दादी, मैं अमारा से बात कर चुका हूँ। जब डॉक्टर याकूब ने इस सिलसिले में मुझसे बात की तो इसी दिन मैंने अमारा से बातों की बातों में इस बारे में पूछा था। इसने कोई एतराज़ नहीं है। हाँ, लेकिन मैं फ़िलहाल इतनी जल्दी शादी के हक़ में नहीं हूँ। मैं चाहता हूँ पहले इसका ठीक से इलाज हो जाए, वो बिल्कुल ठीक हो जाए, इसके बाद मैं धूमधाम से इसकी शादी करूँगा। हाय अल्लाह, आपको पता है इस बारे में और मैं अमारा को और अम, और अमारा भी जानती है, तो आपने इस रिश्ते के लिए हाँ क्यों नहीं की? इतने अच्छे लोग हैं। ईज़ा के पास बैठने ईज़ा इसके पास बैठते हुए पूछने लगी तो वो मुस्कुरा दिया। क्योंकि मेरी जान, ये मेरी बेटी का मामला है और मैं इस तरह अचानक इसके मुंह पर हाँ नहीं इनके मुंह पर हाँ नहीं करना चाहता। एक डेढ़ हफ्ते के बाद आराम सुकून से हाँ में जवाब दूंगे और हाँ मैं ये कह दे और हाँ और साथ ये भी कह देंगे कि हम फ़िलहाल सिर्फ निकाह करना चाहते हैं, रुखसती तो तीन साल के बाद करेंगे। वो बेफिक्र अंदाज में बोला था, जबकि ईज़ा की जबकि ईज़ा इसकी बात को समझकर सिर्फ हाँ में सर हिला गई थी। वो बहुत खुश थी। बाहर अमारा की ज़िंदगी आखिर अमारा की ज़िंदगी में भी कोई ना कोई आने वाला था। तकरीबन दो हफ्ते के बाद सबसे मशवरा करके दामियार ने अपनी बहन की ज़िंदगी का खूबसूरत फ़ैसला सुना दिया था। अमारा अब तक भी यकीनी की कैफियत में थी। वो इसे घर ले आया था। डॉक्टर ने इजाज़त दी थी, अब घर रहते हुए भी इसका मुकम्मल इलाज हो सकता था और ये इजाज़त और ये इजाज़त भी इन्हें तलहा की तरफ से ही मिली थी। इसे घर लाने के तकरीबन एक हफ्ते बाद इसने जवाब दिया था कि इन लोगों को ये रिश्ता कबूल है, जिसके बाद इन लोगों ने अगले ही हफ्ते तक निकाह की डेट फिक्स कर ली थी। दामियार ने इस तरह का किसी तरह का कोई एतराज़ नहीं किया था क्योंकि इसकी बहन राज़ी थी। अमारा कंफ्यूज थी, ऐसा कैसे हो सकता था भला, इसमें ऐसा क्या था कि डॉक्टर तलहा जैसा इतना काबिल डॉक्टर इसे अपनी ज़िंदगी में शामिल करने का फ़ैसला कर ले। उसने ये बात खुलकर डॉक्टर तलहा से की भी थी, जबकि दामियार ने बताया था कि इस रिश्ते के लिए वो घर तक आ गए थे। तब इसने खुद डॉक्टर तलहा से बात की थी क्योंकि वो इस तरह से अचानक अपनी ज़िंदगी का बड़ा फ़ैसला कर चुका था जिस पर इसका जवाब जिस पर इसका जवाब था कि वो इससे पहली नज़र में मोहब्बत का शिकार हो चुका है, जबकि इसकी तरह की अफसानी बातों पर अमारा को कोई यकीन नहीं था। इसलिए डॉक्टर तलहा ने इसे आसान लफ्ज़ों में कहा था कि वो किसी ऐसी लड़की से शादी करना चाहता है जो इसके साथ खुश रह सके और इसके हिसाब से सिवाय अमारा के वो किसी और के साथ खुश नहीं किसी और को खुश नहीं रख सकता। अमारा ने इसकी इस बेतुके से जवाब पर कुछ नहीं कहा था। हाँ, लेकिन इसकी हैरत अब भी वहीं पर थी, जहाँ यहाँ तक कि इसकी हैरत के दौरान ही इसके निकाह का दिन भी आ गया। इसके निकाह नामे पर मुर्तज़ा शाह का नाम लिखा था। इसने मना किया था, इसने कहा था कि ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन सब ने इसे समझाया था कि वो बेशक इसका बाप बनने की कोशिश क्यों ना करे, लेकिन वो भाई है और जहाँ तक दुनिया वालों का वालों का सवाल है तो कोई इस पर उंगली उठाने वाला कोई नहीं होता। दामियार को यकीन था कि वो इसकी बहन है तो बस फिर और किसी चीज़ की गुंजाइश बचती ही नहीं थी। और वैसे भी वो कौन सा इसकी बातों की नुमाइश करने वाले थे। बस इसके निकाह नामे पर इसके असल इसके असल बाप का नाम मौजूद था और सादगी से निकाह पढ़वा दिया गया था। लेकिन इस शादी में भी दामियार की मोहब्बत के सारे रंग थे। इसने अपनी बहन की कोई ख्वाहिश अधूरी नहीं रहने दी थी और इसके लिए बे वो इसके लिए बेतहाशा खुश था। बेशक खुदा नवाजने वाला है और इसने इसकी बहन को नवाज दिया था। वो अपनी बहन के लिए बेइंतहा खुश था। इसकी खुशियों की दुआ मांगता, इसे अपने सीने से लगाता, इसके एक बेहतरीन जीवन साथी का इंतखाब कर चुका था। वैसे तो इसने मैंने पहले वैसे तो मैं पहली नज़र की मोहब्बत पर यकीन नहीं है ना, वो इसके कान के करीब सरगोशी नुमा आवाज़ में बोला तो इसने हैरत से चेहरा उठाकर इसकी तरफ देखा था। क्या मतलब है तुम्हारी इस बात का, वह हैरत से पूछने लगी। लड़की शौहर को तुम नहीं कहते, आप कहते हैं। आप जनाब करने से ज़बान नहीं जल जाएगी तुम्हारी, ट्राई तो करो। और पहली नज़र की मोहब्बत से मुराद है कि इतना हैंडसम बंदा तुम्हें प्यार नहीं प्यारा नहीं लगा, वो भी पहली नज़र में। मुझे अफसोस है तुम्हारी ये गलतफहमी अब तक दूर नहीं हुई। वो इसकी बात काटते हुए बोली थी। कौन सी गलतफहमी? यही कि तुम मुझसे मोहब्बत नहीं है। वो काफ़ी शरारत से बोला था। नहीं, यही कि तुम हैंडसम हो और मुझे तुमसे पहली नज़र में मोहब्बत हो जाएगी। वो इसकी खुशफहमी पर पानी फेरते हुए बोली थी। तुम्हें तो मैं छोड़ूंगा नहीं, आना तुम तो तुमने मेरे ही पास है ना। वो धमकी आमेज़ लहजे में ज़मानी सी बात कर गया था। मुंह धोकर रखो।
ढाई दो साल तो सोचना भी मत, बल्कि मैं तो पाँच दस साल तुम्हारे हाथ नहीं आने वाली, बस निकाह पर गुजारा करो। वो इसे ठेंगा दिखाते हुए बोली थी। निकाह बस नहीं होता, बल्कि सब होता है। इस बात का अंदाज़ा तुम्हें आने वाले वक्त में हो जाएगा और मैं हूँ ना तुम्हें ठीक से एहसास दिलाने के लिए। किसी खुशफहमी में मैं तुम्हें रहने भी नहीं दूंगा। इसके बेफिक्र से चेहरे को लम्हे में फ़िक्रमंदी में से परेशान करता वो फतेहयाबी से मुस्कुराया था, जबकि इसके इरादे अमारा को नेक नहीं लग रहे थे। खैर अब इसके इरादे जो भी थे, अमारा को तो इसी इंसान को सारी ज़िंदगी झेलना था। यह अलग बात थी कि वो खुद भी इसे झेलने को तैयार थी, क्योंकि बेशक इसे पहली नज़र की मोहब्बत पर यकीन नहीं था, लेकिन वो शख्स इसकी ज़िंदगी में आया पहला इंसान था जिसने इससे मोहब्बत का दावा किया था और फिर चाहने जाने का एहसास किसे बुरा लगता है। क्या हुआ, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? रात को जहरिश पता नहीं क्या हुआ को क्या पता नहीं क्या हुआ था, वो कभी इधर करवट ले रही थी तो कभी उधर, फिर आखिर उठकर बैठ गई। बारक इसकी नींद खराब होने पर परेशान परेशानी से पूछने लगा था। कुछ नहीं, भूख लग रही है मुझे, आहिस्ता से बोली तो बारक मुस्कुराया था। अम्मी तो पिछले दो तीन दिन हफ्तों से कह रही थी कि आहिस्ता आहिस्ता अब इसकी भूख बढ़ने लगेगी, तो तुम कुछ खा लो ना, ये तुम्हारी भूख नहीं है, बेबी की भूख है, इसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। वो मुस्कुराते हुए बोला था। सुस्ती छाई हुई है, उठने का दिल नहीं कर रहा, वैसे भी मेरा कुछ चटपटा सा खाने को दिल कर रहा है, वो उदासी से बोली थी। तो मेरी जान मुझे बताओ ना तुम्हारे क्या खाने का दिल कर रहा है, मैं ले आता हूँ तुम्हारे लिए, कोई ना कोई शॉप तो खुली ही होगी। वो फ़ौरन उठ गया था। नहीं रहने दीजिए, मैं सब्र कर लूँगी, आप सो जाएँ, फिर फजूल में आपकी नींद ख़राब होगी। वो मुस्कुराते हुए इसकी नींद के हिसाब से बोली तो बारक को इस पर बहुत प्यार आया था। कोई नींद ख़राब नहीं होगी मेरी, बताओ मुझे तुम्हें क्या खाना है, मैं अभी लेकर आता हूँ। वो इसका माथा चूमते हुए इसे अपने करीब लेकर करता प्यार से पूछने लगा था। जो मेरा खाने को दिल कर रहा है आप चाहकर भी मुझे लाकर नहीं दे सकते। वो मुस्कुरा के सीने पर सर रखते हुए कहने लगी तो बारक ने हैरानगी से इसे देखा था। अब इतना भी कोई गया गुजरा नहीं था कि वो अपनी बीवी की कोई ख्वाहिश पूरी नहीं कर पाता। तुम बता दो सही तुम्हें क्या चाहिए, मैं अभी पेश करता हूँ। इसने के लबों को नरमी से छूते हुए इसने यकीन दिलाया था। बारक आप नहीं ला सकते, मेरा नूडल्स खाने को दिल कर रहा है और आपने तो कॉन्ट्रैक्ट भी साइन करके रखवाया है कि कहीं मैं आपको आधी रात को नूडल्स बनाने बना बनाने भेज दूँ कि कहीं मैं आपको आधी रात को नूडल्स बनाने ना भेज दूँ। वो मुंह बनाकर नाराज़गी से बोली। बस इतनी सी बात, मैं अभी नूडल्स लेकर आता हूँ तुम्हारे लिए, और वो पुरानी कॉन्ट्रैक्ट वाली बातों को ना भूल जाओ यार। मुझे थोड़ी पता था कि बेबी की वजह से तुम्हारी आधी रात को भूख भी लग सकती है। मेरी जान तुम हुक्म करो, मैं तुम्हारे लिए अपना दिल निकाल कर हथेली पर रख दूँ। नूडल्स क्या चीज़ है, अभी बन अभी लेकर आता हूँ, तुम बिल्कुल भी उदास मत होना। वो इसे कहते हुए बेड से उठा तो वह हैरानगी से इसे देखने लगी। ऐसे मत देखो यार, तुम्हारा सिर्फ तुम्हारा बच्चा नहीं है वो, मुझे भी एक अच्छा बाप बनना है। और इसकी हैरानगी पर इसके लबों को चूमता रूम से निकल गया था। इसकी मासूम सी बीवी कहाँ इसे तंग करती थी या कोई फजूल की फरमाइश करती थी, वो तो हर चीज़ का ख्याल रखती थी और वो अपनी बीवी की इस छोटी सी ख्वाहिश को भी पूरा ना कर सके तो क्या फ़ायदा था इससे इतनी मोहब्बत का। क्यों रो रहा है मेरा बेबी, भूख लगी हुई है, आ जाओ बाबा अपने अबदान को यमी यमी सा दूधू बना कर देंगे। इसके रोने पर रोने की आवाज़ पर इबादत से पहले वो उठा था। वो तो इतना अलर्ट रहता था कि इसकी ज़रा सी चू चू निकली नहीं कि वह भागकर इसका बेबी कार तक पहुंच जाता था। आजकल तो वो बहाने ढूंढता था, इसे अपने बाहों में उठाकर इसका नन्हा सा वजूद वो खुद में छुपा कर बेवजह ही घूमता रहता था। सबका कहना था कि जनान बच्चा होने के बाद खुद ही बच्चा बन गया है।
वो इसे अपने बाजू में उठाए कमरे से बाहर ले गया तो इबादत जो इसकी नींद से भरी आंखों से देख रही थी आहिस्ता से आंखें मूंद गई। अबदान अबदान को भूखी लगी है तो बाबा इसके लिए मीठा मीठा सा दूध बनाएंगे। वो इसे बातें करते हुए किचन की तरफ आ रहा था जब बारक ने लब बारक ने लब दांतों में तले दबाए, मतलब वो पकड़ा जा चुका था। वो अपनी ही धुन में वो अपनी ही धुन में अपने बेटे से बातें करते हुए किचन तक आया तो बारक को सामने कुछ बनाते देखकर चौंका था। ये क्या हो रहा है, आप क्या कर रहे हैं? वो अंदर दाखिल होते हुए झांक कर इसके हाथ में फ्राई पैन देखकर बोला जिसमें वो नूडल्स बना रहा था। इसने बड़े मुश्किल से अपने मुंह पर हाथ रखकर अपने कहके को कंट्रोल किया था। इसका बड़ा भाई जो इस बात का दावा कर चुका था कि वो कॉन्ट्रैक्ट साइन करवा चुका है, इसकी बीवी आधी रात को इसे कोई काम नहीं करवाएगी, वो अब नूडल्स बना रहा था। वो दरअसल इसका दिल कर रहा था। नहीं नहीं, इसने मुझसे कहा नहीं, मैं खुद इसके लिए बना रहा हूँ। बारक ने इसे समझाना चाहा था। नहीं भाई, ये काम अपनी मर्ज़ी से कोई नहीं करता, बीवी ज़बरदस्ती करवा लेती है। देख ज़रान, मेरी बीवी ज़बरदस्ती नहीं करवा रही, मैं खुद अपनी मर्ज़ी से कर रहा हूँ। वह जैसे यकीन दिला रहा था। अरे भाई कोई बात नहीं, मैं कौन सा किसी को बताऊँगा, मैंने भी तो ये काम किया हुआ है ना। वो मुस्कुरा कर अपने बेटा इसके हवाले करता दूध तैयार करने लगा। मैं सच कह रहा हूँ ज़रान, इसने एक दफ़ा फिर से यकीन दिलाना चाहा, जबकि ज़रान का हल्का सा मुस्कुरा दिया था। नूडल्स जल गए ना भा जल गए ना भाई तो भाभी बहुत सुनाएगी। वह एक दफ़ा फिर से मजाक उड़ाते हुए बोला। तो अब की दफ़ा बारक ने सफाई दिए बगैर कंधे उचकाए थे। उचकाते हुए अपनी बीवी के लिए मज़ेदार सी नूडल्स तैयार कर लिए थे। बाहर में जाओ, जो सोचना है सोचो। वो अबदान को इसके हवाले करते हुए ज़हरिश के नूडल्स डिश में डालने लगा। जब शहीर किचन में दाखिल हुआ, यह क्या हो रहा है, बेगम की खिदमतें अच्छी बात है, मैं भी वही करने आया हूँ। इसने फ्रिज से दूध निकालते हुए कहा था, जबकि वो दोनों ही इसके अंदाज पर मुस्कुरा दिए थे। वैसे ज़बर की कमी नहीं महसूस हो रही। दूध वो दूध गर्म करते हुए इन दोनों से पूछने लगा था। वो दोनों मुस्कुरा दिए थे। हाँ कमी तो महसूस हो रही है, लेकिन कोई नहीं, दो तीन साल बाद वो भी किचन में ही पाया जाएगा, वो भी आधी रात को। लेकिन ज़रान भाई आपसे ये उम्मीद नहीं थी। मतलब यार काका संभालने वाला काम बाप नहीं करता, वो मज़े से बोला था। मेरी बीवी आराम कर रही है, सारा दिन क्या काम इसको तंग करता है ये काका, क्या कम तंग करता है इसको ये काका, इंतहाई गंदी औलाद है मेरी। वो इसके दोनों गाल चूमते हुए बड़े प्यार से बोला था। और खबरदार जो मेरे भतीजे के खिलाफ एक लफ्ज़ भी बोला, इतना प्यारा है, कदर करो इसकी। बारक एक दफ़ा फिर से इसे इसकी गोद से निकाल चुका था। अबदान तो सबका फेवरेट था, कोई इसके खिलाफ एक लफ्ज़ भी नहीं लफ्ज़ भी कह दे कहाँ किसी से बर्दाश्त होता था। सबका लाडला, सबका प्यारा। अभी तो वो मुश्किल से सवा माह का हुआ था, लेकिन हर किसी की आंखों का तारा बनना रहता था। और इसके बारे में अगर इस घर में कोई कुछ खिलाफ बोल सकता था वो सिर्फ इस तो वो सिर्फ इसका बाप था, जो खुद को हक पर समझना समझता था, वरना मजाल थी जो इस घर में कोई अबदान ज़रान शाह के बारे में कुछ बोल दे। अच्छा अब मुझे जाने दो यहाँ से, मेरी बीवी मेरा इंतज़ार कर रही है। बारक ने देखते हुए कहा था। इन दोनों ने अगले ही लम्हे इसका रास्ता छोड़ दिया था, जबकि ज़रान भी अपने बच्चे का दूध तैयार कर चुका था। वो नूडल्स बनाकर लाया तो तो वो बेड पर बैठी बैठी ही सो गई थी। ज़हरिश वो नूडल्स बनाकर लाया तो वो बेड पर बैठी बैठी ही सो गई थी। ज़हरिश वो आहिस्ता से इसके पास बैठा इसे जगाने लगा था, जबकि वो आहिस्ता से आंखें खोलती से देख रही थी। तुम्हारे नूडल्स तैयार हैं। इसने बड़े प्यार से इसके बाल सहलाते हुए बाल सहलाते हुए कहा तो वो मुस्कुराकर उठ बैठी थी, जबकि वो बड़े प्यार से इसे अपने हाथों से खिलाने लगा था। I am sorry, मैं आपसे कोई काम नहीं करवाना चाहती थी, पर मैं अपनी मर्ज़ी से किया है। वो कॉन्ट्रैक्ट के पेपर ना फाड़ दो, क्योंकि मेरी जान मुझे तुम्हारे लिए काम करना करके बना बहुत खुशी होती है। वो वक्ती थोड़ा सा परेशान हो गया था इबादत का मूड देखकर, न जाने क्या क्या करना पड़ेगा, लेकिन मेरे ख्याल में मैं अपनी बीवी के लिए चाँद तारे भी तोड़ कर ला सकता हूँ, ये तो कुछ भी नहीं। वो नरमी से इसके लबों को चूमता इसे हा, अपने हाथों से खिलाने लगा था, जबकि जहरीश मुस्कुरा रही थी। ये सच था कि इसे अपने शोर से काम करवाने के लिए किसी तरह के पापड़ नहीं बेलने पड़ रहे थे। वो तो खुद ही इसकी खुशी के लिए कुछ भी करने को तैयार था। अब अच्छा लग रहा है, अभी भूख लगी है तो कुछ और बना कर ले आऊँ। वो प्यार से पूछने लगा तो इसने नफ़ी में सर हिलाया। बारक नरमी से इसे नूडल्स खिलाने के बाद इसके ऊपर ब्लैंकेट ठीक करता इसके साथ लेट गया था। मैं कोशिश करती हूँ कि आपको तंग ना करूँ, इस किसी ने पर रखते हुए बोली तो वो मुस्कुरा दिया था। मेरी जान, तुम मुझे बिल्कुल भी तंग नहीं करती हो, बल्कि तुम्हारी वजह से तो मेरी सारी टेंशन ख़त्म हो गई। मैं तो सोच रहा था कि तुम्हारे सारे नखरे उठाऊंगा, लेकिन तुमने तो नखरे ही नहीं दिखा रही। वैसे भी मैंने दादी से पूछा था, दादी कह रही थी कि हर औरत का अलग अलग मूड होता है। इसे उम्मीद ना थी कि जहरिश से वो कि वो कि वो प्रेगनेंसी के इस टाइम पर इतनी नॉर्मल रहेगी। हाँ, लेकिन वो इसे तंग नहीं कर रही थी। यह अलग बात थी कि वो खुद ही इसकी सारी ख्वाहिश पूरी करना चाहता था। वो इसे बेबी कार्ट में लटाने के बाद फीडर इसके मुंह में डालता कितनी ही देर खड़ा रहा था, जबकि अबदान दूध पीते पीते गहरी नींद में उतर गया। जबकि वो निगाह इसके मासूम चेहरे पर टिकाई कितनी ही देर खड़ा इसके फीडर को पकड़े रहा था। इसके छोड़ जाने के बाद फीडर एक तरफ रखता बेड की तरफ आने लगा। जब इबादत ने खुद को इबादत को खुद को टकटकी बांधे देखते पाया। माना मेरा बेबी बहुत प्यारा है, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप हर वक्त इसको इसी को इसको इस तरह से देखते रहे। वो मुस्कुराते हुए सवाल करने लगी तो ज़रान ने इसके पास आकर लेता इसे अपनी बाहों में भर चुका था। मेरा इससे नज़रें हटाने का दिल नहीं करता इबादत, ऐसा क्यों है? इसके लबों को आहिस्ता से अपने लबों की कैद में लेता वह इससे सवाल करने लगा था, क्योंकि वो है ही बहुत प्यारा। इबादत ने फ़ौरन जवाब दिया था और इसके इस जवाब पर वो एग्री करता था। यार मेरे देखने से इसकी नज़र इसे नज़र तो नहीं लग जाएगी ना? ज़रान को एक और डर ने आ घेरा था। उफ ज़रान, माँ बाप के देखने से नज़र थोड़ी ना लगती है। इबादत ने फ़ौरन इसकी गलतफहमी को दूर किया था, जबकि वो कुछ रिलैक्स हो गया। बस फिर ठीक है, मैं जितना मर्ज़ी से देख सकता हूँ, वो परसुकून सा बोला था, जबकि इबादत मुस्कुरा दी। वो बाप बनकर एक एक नए रूप में ढल चुका था। कभी इसे अपने बेटे को तमीज़ सिखानी थी तो कभी इसे मोहब्बत से देखना था। इसे इसका रोना अच्छा नहीं लगता था, लेकिन जब वो इसे प्यार करते हुए इसका पूरा मुंह गीला कर देता था तब भी वो इसका गंदा अंडा बन जाता था। हाँ, लेकिन जब वो सोता था सोता था तब भी ज़रान को इससे बातें करनी थी, इससे प्यार करना था। डॉक्टर के हिसाब से वो एक कमज़ोर बच्चा था, लेकिन वक्त के साथ साथ वो इसकी सबकी मोहब्बत और तवज्जो से इस एक हेल्दी बेबी बना रही थी, इसे एक हेल्दी बेबी बना रही थी। जबकि ज़रान की तो दुनिया ही इबादत और अबदान के इर्द गिर्द घूमने लगी थी। नेक्स्ट टाइम मुझे अपनी बेटी चाहिए, इसके लबों को चूमते हुए वो फरमाइशी अंदाज में बोला। मुझे भी। इसकी मोहब्बत बड़े लम्स को महसूस करते हुए करते हुए वो मन मनाई थी, जबकि वो अगले ही लम्हे मुस्कुरा के इसके चेहरे को देखता, इस इसे खींच कर अपनी बाहों में कैद करता इस पर अपनी मोहब्बतों की बारिश करने लगा था।
हमें देर नहीं करनी चाहिए, हमारे बेबी को बहन की ज़रूरत है। वो अपनी शिद्दतें बरसाता इसकी धड़कनों में उतरने लगा था, जबकि इबादत इसकी बाहों में पिघलती अपना आप इसके हवाले कर गई थी। शहीर, मुझसे ये दूध नहीं पिया जाता, कसम से आपको तो मुझ पर तरस भी नहीं आता। वो इसे ज़बरदस्ती दूध पिला रहा था। हाँ नहीं आता मुझे तुम पर तरस, मुंह खोलो। वो सख्ती से ज़बरदस्ती इसका मुंह खुलवाता इसे दूध पिलाने लगा था। एक दफ़ा ये बेबी आ जाए, मैं और बेबी दोनों आपको मुँह मुँह नहीं लगाएंगे। दूध पीकर मुंह बनाते हुए वो बोली तो शहीद मुस्कुराया था। एक बार ये बाहर आ जाए तुम्हारे नखरों से तो जान छूटेगी। वो बोला तो अरुष मुंह खुले से देखने लगी। क्या कहा? ऐसे कौन से नखरे दिखा रही हूँ मैं आपको जो आप इस तरह से कह रहे हैं? वो नाराज़गी से बोली थी। आजकल इसका मूड ऐसा था कि वह कभी भी किसी की भी बात पर लड़ना शुरू कर देती थी। दिन रात नखरे दिखाती हो, कभी ये नहीं करना, कभी वो नहीं करना। आज सुबह कैसे तंग कर रही थी मुझे कि मैं ऑफिस ना जाऊँ। हाँ तो मेरा दिल नहीं कर रहा था। हाँ तो मेरा दिल नहीं कर रहा था ना आपको भेजने का, मेरा दिल कर रहा था कि आपके साथ रहने का। वो मासूमियत से बोली तो शहीर को इस पर प्यार आया था। तो तुम्हारा इस वक्त क्यों नहीं दिल करता मेरे साथ रहने का? प्यार करने का टाइम पर तुम्हें नखरे सूझने लगते हैं और काम के टाइम पर तुम्हें लाड याद आ जाते हैं। वो इसे देखते हुए बोला तो वह खिलखिलाकर हंसी थी। हाँ तो आप मेरे हैं, मैं आपको प्यार करूँ या फिर नखरे दिखाऊँ, मेरी मर्ज़ी। वो कंधे उचका कर बोल रही थी। तो ये रोल तुम मेरी तो ये रूल तुम मेरी बारी पर क्यों नहीं याद तुम्हें मेरी बारी पर क्यों नहीं याद रहता? इसे अपने करीब करते हुए बस वो इसे सवाल करने लगा था। बस मेरे रूल्स मेरी मर्ज़ी। वो नाक से मक्खी उड़ाते हुए बोली। तो शहीर ने अगले ही लम्हे इसके चेहरे पर झुकते हुए इसके लबों को कैद करते इसके एक लम्हे में इसे एक लम्हे में वो खिला कर रख दिया था। और मेरी प्यारी बीवी मेरी मर्ज़ी। इसके लबों को कैद करते हुए उसकी सांसें चुराता इस पर पूरी तरह से कब काबिज़ होता चला जा रहा था, जबकि वो उसकी मीठी मीठी सरगोशियाँ अपने कानों में सुनती इसकी शिद्दतों को अपने नाजुक सिरापे पर सहती इससे के गिर्द अपनी बाहों का हिसार हिसार मजबूत कर गई थी। क्या मसला है, क्यों आधी रात को मुझे फ़ोन कर रहे हो? मुझे नहीं करनी तुमसे कोई भी बात, सोना है मुझे। मेरी नींद मेरे डॉक्टर ने मुझे टाइम पर सोने के लिए कहा है ताकि नींद की वजह से मेरी तबीयत पर बुरा असर मेरी सेहत पर बुरा असर ना पड़े। वो फ़ोन कान से लगाए बे, बेजार सी बोली थी। लड़की कभी तो आप कहकर कह आप लड़की कभी तो आप कहकर मेरी हसरत लड़की कभी तो आप कहा करो, मेरी हसरत ही रह जाएगी तुम्हारे मुंह से अपने लिए इज़्ज़त सुनने की। हाँ तो खुद ही मर रहे थे ना मेरे लिए, मैंने तो कहा नहीं था कि इस बदतमीज़ लड़की से निकाह करो। वो फ़ोन कान से लगाए नाक से मक्खी उड़ाने वाले अंदाज में इसे जलते तवे पर बिठा गई थी। एक दिन आएगा तुम खुद ही कहा करोगी, अजी टीनू के पापा सुनते हो, टीनू बहुत तंग कर रहा है। वह अचानक शरारत से कहता अपनी बात बदल गया तो अमारा के कान लाल हो गए थे शर्म से नहीं बल्कि अपने होने वाले बच्चे का अजीब गरीब नाम सुनकर। ये टीनू नाम की ना, ये टीनू नाम की नाजायज़ औलाद कहाँ से पैदा कर ली है तुमने? ये टीनू नाम की नाजायज़ औलाद कहाँ से पैदा कर ली है तुमने? मेरे बच्चे का नाम ऐसा नहीं हो सकता। किसके साथ मुंह काला करके टीनू का ईजाद किया है? वो गुस्से से बरकते हुए बोली थी। तुम्हारे साथ मिलकर इसे ईजाद करूँगा मेरी जान, वो शरारत से बोला था। नामुमकिन, अपनी यह नाजायज़ औलाद किसी और के साथ पैदा कर लेना, कम अज़ कम मेरी औलाद नहीं हो सकती ये टीनू। शर्म करो, शर्म कर जाओ लड़की, ऐसी बातों पर लड़की को शर्म करनी चाहिए। इसकी इतनी बेबाक बात पर इतने पुरसुकून रिएक्शन इसे हज़म नहीं हो रहा था। ओ हेलो, अपनी औलाद के बारे में मैं सोचते हुए किसी अपनी औलाद के बारे में सोचते हुए कैसी शर्म? कान खोल कर सुन लो डॉक्टर, मेरे बच्चे का नाम टीनू नहीं हो सकता। वो तो अब तक इसके नाम पर अटकी हुई थी, जबकि तलहा जो इसे फजूल बातों से निकाल कर अपनी मोहब्बत के शर्म हया वाले रंगों में देखना चाहता था, लेकिन शायद ऐसी रुखसती ऐसा रुखसती से पहले मुमकिन नहीं था। वो तो इसके अच्छे खासे रोमांटिक मूड को अपनी इन लॉजिक बातों से दबा करके रख देती थी। वो इससे कोई उम्मीद नहीं कर सकता था। इसे अभी दो साल सब्र करना था। ज़बर वो देखें कितना खूबसूरत पल है पुल है। क्या हम वहाँ से गुजर रहे हैं कि वो अपनी गोद में अपने बनी रैट को बैठाए से पूछ रही थी, जो गाड़ी ड्राइव कर रहा था। वह स्पेशल इसके लिए छुट्टियाँ लेकर इसे अपने साथ घुमाने लेकर आया हुआ था। हाँ मेरा काका, अभी वहीं से हमारी गाड़ी गुजरेगी, वहाँ पर तस्वीरें बनाएंगे। वो मुस्कुराते हुए गाड़ी ऊपर पहाड़ी की तरफ लेकर जाने लगा था, जबकि वो बहुत खुश थी इसके साथ यहाँ आकर। सारे काम ख़त्म करने के बाद वो पुरसुकून होकर शनाया को अपने साथ घुमाने के लिए लेकर आया था, क्योंकि शनाया आजकल शनाया पर आजकल बस बच्चे का भूत सवार था। इसे अपना अलग से बेबी चाहिए था और वो फ़िलहाल शनाया पर किसी तरह का कोई भी बोझ नहीं डालना चाहता था। वो चाहता था कि शनाया ठीक से अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करे और ऐसे और इसे यहाँ लाने का मकसद भी यही था कि वो इसे बता सके कि बच्चों के बाद इनकी लाइफ बहुत मसरूफ़ होने वाली है। इन्हें बहुत सी चीज़ों को डिफरेंट अंदाज में देखना और समझना पड़ेगा। इसलिए पहले दो साल ना सही, तकरीबन एक साल तक वो इसे अपने साथ पूरा मुल्क दिखाना चाहता था। इसलिए तो इसे अपने मुल्क की खूबसूरत इलाके दिखाने लाया था। लेकिन साथ ही साथ इसे ये एहसास दिलाना भी नहीं भूलता था कि अगर वो दो तीन साल के बाद यहाँ आएंगे तो इसके साथ इनके बच्चे भी होंगे और वो अपने बच्चे संभाल लेंगे या खूबसूरत नज़ारे देखेंगे। इस बात को सोचते ही शनाया कोई फ़ैसला करे और यहाँ पर इसे और यहाँ पर इसे एहसास हो रहा था कि बच्चों के बाद इनकी ज़िंदगी कितनी मसरूफ़ हो जानी है। इसलिए शनाया फ़िलहाल इस बात से इत्तफ़ाक़ कर रही थी कि इन दोनों लोगों को फ़ौरन बच्चा नहीं चाहिए। हाँ लेकिन बच्चा तो इसे चाहिए था, अभी ना सही दो साल के बाद ही सही। और वैसे भी सब घर वालों ने तो ये भी कह दिया था कि शनाया का तो का बेबी बाद में लेट आएगा तो सबका लाडला होगा, इसे बड़े बहन भाई भी मिलेंगे, सब इससे बहुत प्यार करेंगे। शनाया खुद सबके लाड प्यार की आदी होती जा रही थी, तो वो अपने बच्चे को भी सबका प्यार बनाने के लिए, प्यारा बनाने के लिए लेडीज़ दुनिया में लाने को तैयार हो गई थी। जबकि ज़बर खुदा का शुक्र अदा कर रहा था कि इसने अपनी छोटी सी नासमझ बीवी को समझा दिया था कि फ़िलहाल वो बच्चे नहीं चाहता, और ये सच भी था। अभी तो शनाया को ठीक से समझ अभी तो शनाया को ठीक से आ, समझ पाया था। इतनी जल्दी वो इसे घरदारी और बच्चों में नहीं उलझाना चाहता था। उठे मिस्टर हस्बैंड शाह, मेरा मूवी देखने का मूड हो रहा है। वो अभी अभी ही सोया था जब इज़ा इसके सर पर सवार इसे जगाने लगी थी। तो तुम देख लो ना जानो, मेरा जागना ज़रूरी थोड़ी है क्या? वो मेरा जागना ज़रूरी है क्या? वो नींद में बोला तो इज़ा ने इसे घूर कर देखा। दामियार खबरदार जो आपने मुझे और मेरे बेबी को इग्नोर किया। मैंने सुबह मना किया था ना ऑफिस जाने से, उठकर बैठे, मुझे मूवी अभी देखनी है। वो गुस्से से बोली थी। जानू मैं कहाँ तुम्हें इग्नोर कर रहा हूँ, मैं तो बस ये कह रहा था कि तुम्हें मूवी देखनी है तो देख वो अभी कुछ भी बोल ही रहा था जब ईज़ा ने ज़ोर शोर से रोना शुरू कर दिया। सब बदल जाते हैं, सब कहते हैं कोई प्यार मोहब्बत नहीं रहता, सब लोग बदल जाते हैं। शादी के पाँच छः साल गुजर शादी के पाँच दस साल गुजरते ही मर्दों की सारी मोहब्बत ख़त्म हो जाती है, लेकिन आपकी तो अभी से ख़त्म हो गई। आपको मुझसे कोई प्यार नहीं है। वो वो रोना धोना मचाते हुए बोली, जब अचानक ही दामियाशा ने खींच कर इसे बेड पर गिराते हुए इस पर साया गिराते हुए इस पर साया फगन हुआ था। क्या बकवास कर रही हो, दिमाग ख़राब है क्या तुम्हारा? तुमने सोच भी कैसे लिया कि मेरी मोहब्बत तुम्हारे लिए बदल जाएगी? कल सारी रात सो नहीं सका ठीक से, तो सारा दिन ऑफिस में दिमाग खपाने के बाद नींद आ गई थी और तुमने इस तरह बात को मेरी मोहब्बत से कंपेयर कर दिया। वो इसे देखते हुए जैसे सफाई देने वाले अंदाज में बोला था, अगर इसे इतने ही थक जाते हैं तो ऑफिस से छुट्टी भी तो कर सकते हैं, लेकिन मुझे इग्नोर क्यों किया? वो सुरख आंखें रगड़ते हुए बोली तो दामियार ने शिद्दत से इसका हाथ पकड़कर इसके चेहरे पर झुकते हुए इसकी आंखों को प्यार किया था। तुम्हें इग्नोर करने का ख्याल जो मेरे दिल में आए तो मैं जिस्म के टुकड़े को जिस्म के टुकड़े को अपने जिस्म से जुदा कर दूँ। मेरी जान कभी ज़िंदगी में तुम्हें इग्नोर नहीं कर सकता। वह इसके चेहरे को चूमता इसे अपने सच्चे जज्बातों से रोशना करवा रहा था रोशनास करवा रहा था। तो फिर सो क्यों गए थे मेरे रूम में आने से पहले? वह इसकी शर्ट के बटनों से खेलती मासूमियत से पूछने लगी। बताया तो सही, बस थोड़ी सी थकन हो रही थी, लेकिन अब नहीं है। बताओ कौन सी फिल्म देखनी है तुम्हें? वो बारी बारी इसके सारे नकुश को चूमता इसे अपनी बाहों में कैद कर रहा था। टॉम एंड जेरी देखें? वो मासूमियत से बोली तो दामियार ने ठंडी आग बक इसके चेहरे को देखा था। टॉम एंड जेरी देखने का क्या फ़ायदा, हम टॉम एंड जेरी खेलते हैं। वो इसे अपनी बाहों में कैद करता इसे लम्हे में बौखला कर रख गया था। नहीं दामियार में वो इसके इरादे समझते हुए इसकी बाहों में निकल से निकलने की कोशिश करने लगी थी कि अचानक ही वो इसके लबों को कैद करता इसकी धड़कनों में इश्ताल पर बरपा कर गया था। दामियार सुने तो सही, वो अपने लबों को आज़ाद करवा के कुछ बोलने ही लगी थी कि दामियार इस पर झुकते हुए इसके बोलती बंद करता इसके होश ठिकाने लगाने लगा था। मैं तुम्हारी सारी बातें अब सुबह सुनूंगा, फिलहाल तुम मेरी बातें सुनो। इसके कानों में सरगोशी नमाज आवाज़ में कहता अपनी सरगोशियों से इसके जिस्म में सिरसी भर गया था, जबकि इसके बेबाक लबों का लम्स इसके पुर पुर को महकाने लगा था। इसकी बेताबियों पर ईज़ा ने इसकी सीने इसकी बेताबियों पर ईज़ा इसके सीने में सर छुपाती इसकी बाहों से आज़ाद होने के लिए इसी में छुपने की कोशिश करने लगी थी, जबकि दामियार इसे खुद में छुपाता इसी में खोता चला जा रहा था। I love you. ईज़ा की मीठी सी सरगोशी ने जहां दामियार के लबों पर मुस्कुराहट बिखेर दी थी, लेकिन वो दामियार शाह था, वो लफ्ज़ी मोहब्बत पर यकीन नहीं रखता था, बल्कि अमली मोहब्बत का इजहार करते हुए इसकी सांसों को अपनी सांसों में मुंतकिल करता इसे अपनी ही किसी दुनिया में ले गया था, जहाँ सिवाय इसकी शिद्दत मोहब्बत और जुनूनी शिद्दत शदीद जहाँ सिवाय इसकी शदीद मोहब्बत और जुनूनी शिद्दत के अलावा और कुछ भी नहीं था। जबकि ईज़ा को और क्या चाहिए था सिवाय इस शख्स की बेपनाह चाहतों के। इसने कभी सोचा भी नहीं था कि जिस शख्स को वो कभी इंतहाई नफ़रत करती थी वो इसकी मोहब्बत में इस तरह से डूब जाएगी। बेशक खुदा किसी के दिल में किसी के लिए भी मोहब्बत डाल सकता है और इसके लिए इस शख्स का साथ तो खुदा ने इसके नसीब में लिखा था, खुदा ने इसके लिए इस इंसान को चुना था और बेशक इसका इंतहा बेहतरीन साबित हुआ था। ख़त्म शुद।
तो गाइस ये थी Shiddat e Junoon की आखिरी एपिसोड। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। मिलेंगे अब आपकी राइटर एक नए नावल के साथ मिलेगी। कब मिलेगी मैं नहीं बोल सकती, शायद एक दो दिन में। लेकिन एक बात है कि रमज़ान की वजह से आपके बहुत सारे कपल्स के सीन मिस हो गए। तो मतलब जो अरीज के फैंस को जो चाहिए मतलब romance, वो रमज़ान की वजह से काफ़ी लाइट रखा गया है। तो I hope कि आप इस चीज़ को समझ सकते हो। लेकिन ये है कि आ, इन कपल्स के कुछ रोमांटिक सीन्स, कुछ ऐसे सीन्स जो आप लोग पढ़ना चाहते थे और अरीज ने सोच के रखे थे, वो आफ्टर रमज़ान या फिर शायद अफ्तारी के बाद एक आपको हल्का फुल्का डोज रोज़ या दो तीन दिन छोड़ के आपको मिलता रहेगा। तो अपनी राइटर को दुआओं में याद रखें। उसका ये प्रॉब्लम हुआ था कि आज जैसे ही उसने एपिसोड complete की ना, तो मतलब पाँच या दस पंद्रह मिनट की ऐसी कोई एपिसोड उसकी रहती थी, या फिर शायद मतलब कि आधा उसने रीड किया था, तो उसकी एपिसोड डिलीट हो गई। डिलीट होने के बाद उसका मुंह इतना सा निकल आया। वैसे भी मतलब आपकी राइटर कोई बहुत बड़ी शेरनी नहीं है, छोटी सी बच्ची है वो। और जब उसके साथ ये हुआ तो उसकी शक्ल देखने वाली हो गई थी। और मेरी मतलब रीडिंग स्पीड उसकी रीडिंग स्पीड से, तो उसकी वजह से उसकी शक्ल इतनी सी निकल आई थी। तो फिर मैंने सोचा कि मैं रिकॉर्डिंग कर देती हूँ। मेरा और उसका जो आ, मतलब रीडिंग स्पीड है ना, वो बहुत अलग है। जो वो रोज़ रीड करती है वो पाँच हज़ार लफ्ज़ होते हैं, ठीक है, पाँच हज़ार लफ्ज़ वो उसके मतलब तीस मिनट, पैंतीस मिनट, चालीस मिनट ऐसे होते हैं। आज उसके अल्फाज थे ट्वेंटी टू थाउजेंड, ठीक है, मतलब बाईस हज़ार लफ्ज़ थे जिसको मैंने एक घंटे में complete कर दिया। तो आप खुद सोचो कि अगर यही कि एपिसोड अरीज रीड करती, ठीक है, अरीज आपके लिए रिकॉर्डिंग करती इस चीज़ की, तो ना मे बी दो से ढाई घंटे, तीन घंटे तो कम अज़ कम जाते ही उसके। लेकिन क्योंकि मैं बहुत स्पीड से पढ़ती हूँ और मेरा सबसे बड़ा प्रॉब्लम भी यही है, हो सकता है कहीं जगहों पे आपको मेरी समझ भी ना आई हो, लेकिन आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा क्योंकि आपकी राइटर ने हिम्मत छोड़ दी थी। मतलब कि वो आज ना फिर आज नहीं करेगी, तो उसकी तबीयत भी आजकल इतनी अच्छी नहीं है। तो एक तो मतलब उसकी एपिसोड भी मतलब चली गई। उसके बाद अभी उसका ये कहना था कि ठीक है आज नहीं करूँगी कल करूँगी, तो मतलब कल भी मेरे ख्याल में एपिसोड नहीं आई थी। तो इस चीज़ को लेके वो टेंशन में भी थी कि मेरे रीडर्स वेट कर रहे हैं, मेरे फ़ैन वेट कर रहे हैं मेरी एपिसोड का। तो वो इतनी टेंशन में आ गई थी ना कि फिर मजबूरी मुझे बोलना पड़ा अच्छा ठीक है दे दो, मैं तुम्हें रिकॉर्ड करके दे देती हूँ। तो बस इसी चीज़ को लेके आज बर्दाश्त कर लो। मतलब बहुत सा मैंने आगे भी दो तीन बार एपिसोड उसकी रिकॉर्ड की, मतलब उसके जब कोई प्रॉब्लम हो जाती है ना, उसका एकदम से तबीयत ख़राब हो जाती है या फिर उसका गला ख़राब हो जाता है, उसकी आवाज़ नहीं निकल रही होती, तब उसका मुंह बन जाता है कि अभी मैं कैसे दूँ, मेरे जो रीडर्स हैं वो वेट कर रहे होंगे। कई बार मेरा हम हम लोगों का जो भाई है ना वो बोलता है कि ठीक है आज मत दो, कल दे दो, कोई प्रॉब्लम नहीं, एक दिन वेट कर सकते हैं। लेकिन ये जो अरीज का है ना, नहीं वेट कर रहे हैं, वो सुबह से वेट कर रहे हैं मेरी एपिसोड का, ये मतलब उसमें कोई माइंड में आती है ना उसका मूड थोड़ा सा अपसेट हो जाता है। और जब उसका मूड ख़राब होता है तो घर में सबका ही मूड ख़राब हो जाता है, क्योंकि घर में जो सबसे ज़्यादा मतलब बात उन्हीं है, बात करने वाले यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ, शोर, मतलब जो चल चल तबीयत है वो उसी की है। वो जब चुप हो जाती है ना तो घर ही चुप हो जाता है। बस इसीलिए उसकी रिकॉर्डिंग आज मैंने कर दी है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये एपिसोड पसंद आई होगी। लास्ट एपिसोड थी, कुछ बोनस सीन्स हैं जो इंशाल्लाह आफ्टर रमज़ान या फिर आफ्टर अफ्तार, मतलब अफ्तारी के बाद मतलब वो देगी। तो ये अभी आपके राइटर पे है, वो कब देती है, क्या लिखती है, क्या लिखती नहीं, इसके बारे में मैं आपको ज़्यादा नहीं बोल सकती हूँ। लेकिन हाँ, जो ज़रान इबादत के फैंस हैं उनके लिए एक गुड न्यूज़ है कि उनका रोमांटिक सीन आएगा। जो दामियार और ईसा के फैंस हैं उनके लिए एक वेरी गुड <laughs> मतलब न्यूज़ है कि उनका एक एक्स्ट्रा रोमांटिक सीन आएगा, मतलब कि एक मतलब क्यूट रोमांटिक सीन। और जो अरूश और शरी शहीर के मतलब कि जो शनाया काका है ज़बर का, उनके क्यूट एक सीन आएंगे। तो आप देखो मे बी अमारा और तलहा का भी शायद कोई सीन आ सकता है, उसके बारे में मैं इतनी श्योर नहीं हूँ। वैसे तो मैं उसकी बहन हूँ, श्योर नहीं हूँ, हूँ नहीं हूँ, ये तो है बात की बात है। लेकिन आप वेट करें, देखिए कौन क्या किस सीन में क्या करता है क्या नहीं करता। तो मिलेंगे, आपकी राइटर मिलेगी आपको कल परसों एक न्यू नावल के साथ, न्यू जर्नी के साथ। तब तक दीजिए अपनी राइटर को और अपनी राइटर की बहन को इजाज़त। दुआओं में याद रखें, खुश रहे, आबाद रहे। खुदा हाफिज़।